हम ले रहे हैं, फटाफट से हम आज प्रैक्टिस खत्म करते हैं और फिर कल क्वाड्रिलेटरल शुरू करेंगे। तो ये क्वेश्चन है, इसका आंसर आप मुझे दीजिए। ये काफी अच्छा प्रश्न है और कृपया करके इसको समझना। और सर डायग्राम कैसे बनाएं तो वो भी मैं आपको समझाऊंगा। जैसा कि प्रश्न बोल रहा है कि C1 C2 O केंद्र, ओ पर केंद्रों के साथ दो सकेंद्रीय वृत्त हैं। सकेंद्रीय वृत्त कैसे होता है? एक ऐसा वृत्त जिसका एक केंद्र कॉमन हो, यानी कि कॉमन केंद्र वाला जो वृत्त होगा वही आपका सकेंद्रीय वृत्त कहलाएगा। क्या कहलाएगा? सकेंद्रीय वृत्त। तो मैंने इस तरह से एक, दो सर्कल बना दिए जिनका केंद्र एक ही हो, ठीक है, जिनका एक ही केंद्र है। अब ओ पर केंद्रों के एक साथ, यानी कि ये ओ केंद्र है और दोनों सकेंद्रीय वृत्त हैं जिनकी त्रिज्याएं 12 और 3 है, यानी कि इस छोटे वाले की त्रिज्या 3 है और बड़े वाले की त्रिज्या 12 है। वृत्त C1 पर बिंदु A से C2 पर दो स्पर्श रेखाएं खींची जाती हैं। मैंने मान लिया कि यहां पर C2 पर A से, A से C2 पर, यानी कि ये आपका C1 circle है और ये आपका C2 circle है, और यहां पर मैंने दो स्पर्श रेखाएं इस तरह से आपके डाल दी। किसी को कोई समस्या है क्या भाई? जैसा जैसा प्रश्न बोले वैसा वैसा करते जाना है, आपको टेंशन नहीं लेनी है। अब आपको पता है कि ये दो स्पर्श रेखाएं इसको दो बिंदु पर मिलती है, एक बिंदु आपका हो गया बी और एक बिंदु आपका हो गया सी। ठीक है भाई साहब, ठीक है। तो चतुर्भुज ए बी ओ सी, यानी कि ये एक चतुर्भुज बन रहा है और ये बोल रहा है कि बनाओ, तो हमने बना दिया भाई। ये लो ए बी ओ सी का आपको क्या बताना है? क्षेत्रफल बताना है, ए बी ओ सी का क्षेत्रफल। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपको भली भांति पता है कि यार देखो सर ये तो अंतर त्रिज्या है, यानी कि ये 3 हो गया, और अगर आप इसकी बात करोगे ये 12 हो जाएगा पूरा। बोलिए डियर, ये आपका 3 है और ये आपका 12 है, क्योंकि ये बाह्य त्रिज्या हो गई। बोलो मेरे दोस्तों, तो आप क्या कह सकते हैं कि ये 90 डिग्री होता है, क्योंकि त्रिज्या हमेशा स्पर्श रेखा पर हमेशा क्या होती है? परपेंडिकुलर होती है। तो ये अगर आपका हाइपोटेनस हो गया तो ए बी की वैल्यू आप निकाल सकते हो क्या? तो ए बी की वैल्यू मैं निकालने के लिए चल दिया, जहां पर मैंने कर्ण का स्क्वायर यानी कि 12 का स्क्वायर माइनस कर दिया 3 का स्क्वायर, यानी कि 144 माइनस का 9, तो 144 माइनस नौ अगर मैं कर रहा हूं तो मेरे सामने आ रहा है अंडर रूट 135, जिसको मैं क्या लिख सकता हूं, तीन रूट पंद्रह। तो यहां पर मेरे सामने निकल कर आ गया ये ए बी। आपको अच्छे से पता है कि अगर मैं इसका एरिया निकाल लूं तो ये भी तो बराबर ही रहेगा, एसी भी तो बराबर ही रहेगा, यानी कि अगर ये तीन रूट पंद्रह आ गया तो यह भी तीन रूट पंद्रह होगा। तो मैं ये कहता हूं कि इन पूरे चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालने के बजाय आप इस हिस्से का क्षेत्रफल निकाल लो, यानी कि इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लो। क्या हो जाएगा, एक बटे दो, आधार कितना है डियर, आधार तो 90 डिग्री के सामने कर्ण होता है, बाकी कुछ भी ले लो आप, आधार इंटू ऊंचाई। और आप में से सबको पता है कि मैं दो से गुणा करूंगा ही, क्यों? क्योंकि मुझे इस पूरे का निकालना है, इस वाले का और इस वाले का, दोनों को करना है, तो मैंने दो से गुणा कर दिया, दो से दो कट गया, तो मेरा राइट आंसर आ गया नौ रूट पंद्रह। तो मेरे दोस्तों कैसा लगा क्वेश्चन? उम्मीद करता हूं कि आप सभी का सही आंसर आया होगा नाइन रूट फिफ्टीन। ये बहुत ही प्यारा प्रश्न है। पाइथागोरस लगाया आपने, स्पर्श रेखा की लंबाई निकाल दी, लंबाई निकल गई तो एक तरीके से आपका एक राइट एंगल ट्राइंगल बन गया, इसका एरिया निकाला और डबल कर दिया, क्योंकि ये दो एरिया से मिलकर ही आपका एक चतुर्भुज बन रहा है, दो ट्राइंगल से मिलकर। अगला प्रश्न करके बताएं, ये भी बहुत अच्छा है, आराम आराम से करो, तसल्ली से करो। देखिए आ जाइए, आर त्रिज्या वाले वृत्त की जीवाएं दे रखी हैं आपको, यानी कि आर त्रिज्या वाले वृत्त की जीवाएं ए बी और ए सी ऐसी हैं कि ए बी बराबर टू ए सी है, ए बी बराबर कितना है, टू ए सी है। चलो बढ़िया सा बनाता हूं जिससे कि आपको समझ में आ जाएगा एक बार में, ठीक है। यानी कि ए आपका एक कॉमन पॉइंट है ऑब्वियसली, क्योंकि आपका बोला गया ए बी बराबर आपका टू ए सी है, यानी कि ये ए बी मैं मान लेता हूं और ये ए सी मैं मान लेता हूं, लगभग दुगना दिखना चाहिए, ऐसा मैंने कोशिश भी की है दिखाने की आपको कि भाई ठीक है सर, मान लिया तो मान लिया। ये आपका ए पॉइंट हो गया, ये आपका ए बी हो गया और ये आपका ए सी हो गया। चलिए, ओ केंद्र, केंद्र ओ जीवाओं से ए बी तथा ए सी पर डाले गए लंबों की लंबाइयां, यानी कि ये आपका सेंटर ओ है और इससे आपने क्या किया है, दो लंब डाले हैं, एक तो ए बी पर डाला है और एक ए सी पर डाला है, और जैसे ही आपने ये दो परपेंडिकुलर डाले हैं ए बी तथा ए सी पर डाले गए लंबों की लंबाइयाँ, ये P है और ये Q है। हमें तो बस बोला जाया, हमने लिख दिया। अब आप भी जानती हो, ये मैं भी जानता हूं डियर, कि अगर आपको रिलेशन निकालना है और ये रेडियस, अगर मैं कहूं रेडियस तो हमें पता ही है, हाँ तो रेडियस का भी तो रोल होगा ना, क्यों? क्योंकि जब आप इसको इससे मिलाओगे तो ये रेडियस है। अब मेरे दिमाग में चल गया पाइथागोरस, पाइथागोरस हमारे दिमाग में चल गया ना। अब आ रहा है थोड़ा सा फील आ रहा है कि अगर आप बात करोगे सर, अगर मैं इसको मान लेता हूं ओ एम मान लेता हूं, इसको मैं एन मान लेता हूं, तो कोई तकलीफ तो नहीं है। तो अगर मैं ए एम निकालूं तो कितना होगा, डायरेक्टली बताओ आप। अगर मैं ए एम निकालूं या ए एन निकालूं तो कितना हो जाएगा? तो सर देखो, अगर आप ए एम निकाल रहे हो तो ए एम बराबर हो जाएगा आर स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर। एनी प्रॉब्लम? किसी को भी कोई समस्या है क्या? बोलो यार। बोले सर कोई समस्या नहीं है। अगर मैं ए एन निकालूं तो 90 डिग्री ये है, इसके सामने आर है, वही अपना R square minus Q square. तो यहां तक कोई समस्या है ही नहीं, और तो फिर नहीं है तो फिर क्या टेंशन है। लेकिन एक तरीका और है, आप जानते हो यार कि ये जो लंब डलता है वो दो भागों में बांट देता है। यानी कि क्या मैं कह सकता हूं क्या आप लोगों से कि जो ये ए एम है, ए एन बाई, भाई ये जो ए एम है, ये जो ए एन है ना, उसका डबल होगा। दोबारा से बोल रहा हूं, ये जो ए एम है इस ए एन का डबल होगा, क्योंकि ये वाकई में बोल रखा है कि ये डबल है, तो ये डबल है ऑलरेडी, तो ए एम भी ए एन का डबल होगा। तो बात बिल्कुल सही है सर। यानी कि आप अगर लगाना चाहेंगे कि भैया R square minus Q square बराबर होगा two times of under root R square minus P square. Any problem? नहीं, अंडर ये हो जाएगा क्यू स्क्वायर, यहां होगा पी स्क्वायर क्योंकि ये ए एम है और वह डबल है टू एम एल, ठीक है, ये हो जाएगा क्यू स्क्वायर। ठीक है, तो आप समझ लीजिए इस चीज को कि मैंने ये क्यों लिखा है और कैसे लिखा है, क्योंकि ऑलरेडी ये डबल है ना यार, तो ये वाला हिस्सा इससे तो हमेशा, ये वाला हिस्सा इससे तो हमेशा डबल होगा, तभी बराबर हो पाएगा। तो बस अब इसको हम क्या करेंगे, दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे। अब जैसे ही आपने स्क्वायर किया तो R square minus P square बराबर चार R square minus Q square. Solve कर लेते हैं तो कितना आ रहा है डियर, देखो तो R square minus P square बराबर four R square minus four Q square. जब आप इसको इधर लेकर आ जाओगे तो ये यहाँ पे साफ साफ आ रहा है फोर क्यू स्क्वायर बराबर, हाँ फोर क्यू स्क्वायर बराबर three R square plus P square. तो कौन सा ऑप्शन आ रहा है, Option number C, option number C will be your right answer. तो कैसा लग रहा है डियर? क्वेश्चन बड़ा ही प्यारा है, ठीक है, तो बहुत ही प्यारा प्रश्न है और हर तरीके से आपके सामने है, है ना डियर। बस खेल समझने का है, आपको समझना है, आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट करिए, ये भी अच्छा क्वेश्चन, आइए सीखिए कैसे करोगे आप। एक बच्चा कह रहा है सर समझ नहीं आ रहा थ्योरी वाले कर, अरे यार फिर वही वाली बात, मतलब अगर आपसे कोई आपसे बोल दिया जाए कि भाई देखो ये ए बी सी डी है, तो हमेशा जिंदगी में ए बी सी डी के क्वेश्चन थोड़ी ना आएंगे, कभी बैड भी तो बन सकता है इससे, बी ए डी। अब ये कहो यार आपने तो ए बी सी डी पढ़ाया था, अब ये बी कहां से पहले आ गया, अब ये कोई कारण थोड़ी ना है। अब आपको पता है भाई साहब ये क्वेश्चन है, अब क्वेश्चन में प्रॉपर्टी लगी तो है, लेकिन तुम्हारा दिमाग पता नहीं कहाँ है, तुम्हें लगता है कि बस यही आ जाए कि लंब डल गया आधा आधा कर देता है। अरे भाई पाइथागोरस लगाया है, क्वेश्चन के हिसाब से डबल किया है, सॉल्व करना है। अब तुम बुद्धि नहीं लगाना चाहते हो, उसमें क्या करेगा कोई बताओ। चलो इस क्वेश्चन का जवाब दो। उभयनिष्ठ केंद्र ओ वाले दो सकेंद्रीय वृत्त हैं, ठीक है। उभयनिष्ठ मतलब बच्चा मतलब पढ़ना ही नहीं चाह रहा है, क्वेश्चन ही नहीं करना चाह रहा है, उसको लगता है सब आसान हो जाए मेरे लिए। पढ़ना पड़ेगा डियर, सब आसान है, और भी तो आंसर दे रहे हैं ना, तुम अकेले थोड़ी ना हो कि जो तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है या फिर तुम नहीं कर पा रहे हो, और भी कर रहे हैं बच्चे जो जो पढ़ रहे हैं मन लगाकर उनको होगा, ये कंफर्म है, ठीक है। तो देखिए आप इस क्वेश्चन को देखिए, उभयनिष्ठ केंद्र ओ वाले दो सकेंद्रीय वृत्त हैं, तो सेम आपका कॉन्सेंट्रिक सर्किल है, संकेंद्रीय वृत्त है, यानी कि ऐसा सर्किल जो जिसका केंद्र एक ही हो। तो हमने ये बना दिया, लो कोई दिक्कत आपको नहीं, तो बस थोड़ा सा डायग्राम बनाना है आपको, बस आंसर आ जाने लगेगा। देखो अब बोला जा रहा है कि भैया देखो बाह्य वृत्त की जीवा है ना, ए बी की स्पर्श रेखा है, या फिर सॉरी बाह्य वृत्त की जीवा ए, जीवा ए बी भीतरी वृत्त बिंदुओं को, भीतरी वृत्त बिंदुओं सी तथा डी पर प्रतिच्छेद करती है। अच्छा ठीक है, यदि केंद्र की जीवा की, आपसे बोला जा रहा है कि यदि केंद्र से जीवा की दूरी तीन सेंटीमीटर है तो बाह्य वृत्त की त्रिज्या तेरह है और भीतरी वृत्त की त्रिज्या सात है, तो एसी की लंबाई। समझ गया, स्पर्श रेखा नहीं है ये, ये क्या है, प्रतिच्छेद करवा रहा है। ये लोग कर देंगे, हमारा क्या जा रहा है भाई। अब हम ये कह सकते हैं क्या कि भाई देखो बाह्य वृत्त का तो ए बी है और भीतरी जो सर्किल है उसको सी और डी पर काट रही है, ये अब लिखा हुआ है, अब ये कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप ना कर सको, ये लिखा हुआ है इसमें, हमने पढ़ा और कर दिया। अब बोला जा रहा है कि भाई ये केंद्र है, तो भाई मैंने इसको केंद्र को ओ, ओ, ओ मान लेता हूं, ऊपर मान लेता हूं थोड़ा सा, ये मेरा केंद्र ओ है और इससे हमने क्या कर दिया, परपेंडिकुलर डाल दिया। और दूरी कितनी दे रखी है, जीवा तक की दूरी तीन है। और बाह्य त्रिज्या कितनी दे रखी है भैया, बाह्य त्रिज्या, बाह्य त्रिज्या दे रखी है तेरह, यानी कि इस केंद्र से यहां तक की दूरी तेरह है और यहां तक की दूरी सात है। बोला गया है, अपन कुछ नहीं कर रहे हैं इसमें, ठीक है। तो भाई ये तेरह है गुरुजी और ये सात है, ऐसा बोला गया है। अब क्या निकाल सकते हो आप यहाँ पे, अगर मैं इसको m मान लेता हूं, मान लेता हूं क्या फर्क पड़ता है, तो अब आपको साफ साफ पता लग रहा है कि एसी की लंबाई आपको निकालनी है, यानी कि इन दोनों के बीच की दूरी, यानी कि आपको पहले तो ये वाला हिस्सा निकालना है, फिर ये वाला निकालना है और दोनों को घटा देना है। लगाओ पाइथागोरस, लगा लो यार। ये एम बी निकालने के लिए मैं क्या करूंगा, अब एम बी निकालने के लिए तेरह का स्क्वायर 169 माइनस नौ, तो ये कितना हो गया अंडर रूट 160। अब इसको सॉल्व करने पर क्या आया, कितना आया चार रूट दस। अब आया ना, यानी कि ये एम बी निकल कर आ गया पूरा चार रूट दस। ये हुई ना बात गुरुजी। अब मैं निकालता हूं सी एम, ये सी एम निकाल रहा हूं मैं, तो सी एम कैसे निकलेगा, अब छोटे वाले ट्रायंगल में लगा दो, नब्बे डिग्री के सामने सात का स्क्वायर उनचास माइनस का नौ, यानी कि अंडर रूट चालीस। अब अंडर रूट चालीस कितना हो गया, दो रूट दस। अब एम बी पता लग गया, सी एम पता लग गया, तो एम डी भी पता लग गया, क्योंकि ये दोनों आपस में बराबर होते हैं। तो निकाल दो, बी डी निकाल दो, क्या फर्क पड़ रहा है। तो आंसर कितना आ गया, चार रूट दस में से दो रूट दस घटा दो, तो आंसर कितना आएगा, दो रूट दस आ जाएगा। तो करना पड़ेगा डियर। अब ये कठिन है क्या, बताओ मेरे को आप। जो बच्चा पढ़ रहा है, जो बच्चा करना चाहता है ऐसे प्रश्नों को जो पेपर में आते हैं, अब ये कोई टफ थोड़ी ना है, ये तो बस डायग्राम बनाना है और वही कॉन्सेप्ट लगाना है कि जीवा को दो बराबर भागों में बांट देते हैं, 90 डिग्री पर आता है, पाइथागोरस लग जाता है। अब इतना तो करना पड़ेगा यार, है ना। तो पढ़ो तभी होगा। तो चीजें आपके सामने बहुत आस-, आसान होने वाली हैं, लेकिन बस करते जाओ। अगला प्रश्न ये है, करके बताइए, कोशिश करिए, नहीं होगा डायग्राम नहीं समझ में आएगा, लेकिन मैं समझाऊंगा तो कुछ तो घुसेगा भेजे में। चलिए, P और Q एक वृत्त जिसका केंद्र O है, यहां हम ये कह सकते हैं क्या कि भाई एक आपका वृत्त है जिसका केंद्र कितना है, O है, ऐसा बोला जा रहा है।
पर स्थित दो बिंदु हैं पी, पी और क्यू। पी और क्यू के बीच उस वृत्त की छोटी चाप पर बिंदु आर है, उस वृत्त के छोटे चाप पर बिंदु आर है। यानी कि देखो कॉन्सेप्ट मैंने आपको पहले भी काफी बार बताया है। ये मान लीजिए पी और क्यू बिंदु है, अब इसका छोटा चाप ये वाला हिस्सा होगा, कॉमन सेंस यार, क्योंकि ये चाप है और इसके जो करीब वाला है वो छोटा होगा। अब चाहे आप पी और क्यू को यहां मान लो, यहां आर मानना पड़ेगा, तो मैंने ऐसे मान लिया, क्या दिक्कत है, ठीक है। और एक दूसरे पर एस पर मिलते हैं और उस वृत्त का पी और क्यू स्पर्श रेखाएं हैं, एक दूसरे से एस पर मिलते हैं, ठीक है भाई, मिला देते हैं। हर चीज को पता लगाना पड़ता है तभी आता है भाई। ये स्पर्श रेखा है तो इसको मैंने एस पे मिला दिया भाई, मतलब एस पे मिलाना है ना, तो थोड़ा सा सरकाना पड़ेगा। चलो कोशिश हम, चलो ठीक है, एनी प्रॉब्लम? यहाँ बस आर को सेट कर देता हूँ थोड़ा सा, पी ठीक है, और यहाँ मैंने आर बना दिया, और यहाँ पर अब इसको इसको भी छोटा कर देते हैं थोड़ा सा, इसको यहाँ पर क्यू बना देते हैं, ठीक है। चलिए चलिए भैया, कोई दिक्कत नहीं। अब ये कहाँ मिल रहे हैं? एस पर मिल रहे हैं एक दूसरे से, ठीक है। अब पी एस क्यू कितना दे रखा है आपको? ट्वेंटी डिग्री दे रखा है। पी एस क्यू कितना दे रखा है? ट्वेंटी डिग्री दे रखा है। आपसे बोला है भाई पी आर क्यू क्या बताइए क्या होगा। आसान है भैया, क्या है अब, मतलब भाई नाटक है ना, पूरा पूरा करवा लिया, डायग्राम वायग्राम बनवा लिया। अब पी आर क्यू पूछा है भाई केवल, तो कैसे करोगे डियर? देखो यहां आपने इससे मिलाया, यहां आपने इससे मिलाया, आ जाओ। अब इस तरह का मैंने ये सारा डायग्राम बना दिया। अब मैं आपसे कहता हूं देखो भैया एक एक करके आराम आराम से समझना कैसे करेंगे पी आर क्यू अपन। ये आपके सामने बीस होता है, ये नब्बे डिग्री होता है, ये भी नब्बे डिग्री होता है, सब जानते हैं। ये नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी, तो ये आमने सामने वाले ये भी एक सौ अस्सी होने चाहिए, तो ये एक सौ साठ हो जाएगा, ये एक सौ साठ हो जाएगा तो ये आपका अस्सी हो जाएगा। अब ये अस्सी हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, क्योंकि अब बन गया ना साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, तो ये हो जाएगा सौ। तो कैसी रही बताओ? मतलब जब क्वेश्चन हम पढ़ रहे थे तो क्या किसी को अंदाज था कि ये इतना आसान है? क्या किसी को फीलिंग आ रही थी? लेकिन नहीं आ रही थी। लेकिन जब हमने डायग्राम बनाया, अरे यार ये तो बहुत ही मामूली कॉन्सेप्ट बन गया। तो ऐसा ही होता है, Geometry कंस्ट्रक्शन से बनती है। आप, आप कंस्ट्रक्शन सीखोगे तो आपके लिए सब आसान है।
ये हो गया ना, मजे आते हैं यार ऐसे क्वेश्चन को करने में। आप सीखिए और एंजॉय करिए, मतलब Geometry सबसे प्यारा टॉपिक हो जाएगा आपका, विश्वास मानिए। आप बस पढ़ते जाइए और प्रैक्टिस करते जाइए, बस यही एक चारा है सिखाने का। तो मैंने ये प्रण लिया है इस बार, पढ़ाओ तो अच्छे से पढ़ाओ, नहीं तो फिर पढ़ाओ मत। तो अच्छे से पढ़ाया जा रहा है बस आप। चलिए, फाउंडेशन में नया टॉपिक स्टार्ट हो रहा है, जो ज्वाइन करना है वो आज से ज्वाइन कर लेना डियर, जिससे कि बाद में ना आपको लगे कि यार मैं पीछे रह गया या फिर नहीं। जिनको ज्वाइन करना है आज से ज्वाइन कर लेना। आरसीबी फॉर्म में लौट चुकी है अब, अब नहीं रोक सकता कोई उसको, ठीक है। आइए, पांच सेंटीमीटर की त्रिज्या वाले एक वृत्त की एक जीवा पीक्यू की लंबाई छह सेंटीमीटर है। P तथा Q पर वृत्त की स्पर्श रेखाएं T पर मिलती हैं, तो टीपी की लंबाई बताओ, बताओ भाई टीपी की लंबाई। चलिए, तो कैसे करेंगे, ये अच्छा क्वेश्चन है, अब तो प्लीज थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। चलिए, तो कैसे कहेंगे, P तथा Q पर वृत्त की स्पर्श रेखाएं T पर मिलती हैं। ये आपका केंद्र है, ये आपका P पॉइंट है, ये आपका Q है, और स्पर्श रेखाएं आपकी कहां पर मिल रही हैं, T पर मिल रही हैं, ठीक है। <laughs> नहीं नहीं, फैन, उनके आरसीबी के फैंस को तो कोई अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकता, लेकिन मतलब कैसे मतलब प्लॉट बनाते हैं ना, पहले तो आशा देते हैं खूब सारी और फिर लास्ट में फॉर्म में आ जाते हैं अपने अपने, तो मतलब कितना बढ़िया प्लॉट तैयार करते हैं, ठीक है। <laughs> पीक्यू की लंबाई आपको दे रखी है भैया। अब ये पीक्यू ऐसा है तो मैं केंद्र को थोड़ा सरका देता हूं, थोड़ा सा अच्छा लगेगा, ठीक है। तो पीक्यू आपके सामने ये है भाई, हम तो सीएसके है, मतलब सीएसके से हम तो, ये समझ लो एक तरीके से। चलिए, तो पीक्यू आपका सिक्स सेंटीमीटर है, तो P तथा Q पर वृत्त की स्पर्श रेखाएं T पर मिलती हैं। तो ये आपके सामने आपका ये केंद्र मैंने बनाया, ठीक है, और ये भी हमने केंद्र बना दिया ऐसे और ऐसे मिला दिया। आइए अब चलो समझते हैं, इसको मैं वो मान लेता हूँ। अब क्वेश्चन में कुछ बचा नहीं है वैसे आ, क्योंकि यहाँ पर अगर आप पाँच, यहाँ छः है और यहाँ रेडियस आपकी पाँच है, और बोला जा रहा है कि भैया आप बताइए टीपी की लंबाई, यानी कि आपको ये निकालना है। तो अब क्या लगाओगे, किसी के पास दिमाग है तो लगाइए, नहीं है तो आ जाइए, सिखा देते हैं प्लीज।
आप सभी का स्वागत करता हूं। चलिएगा, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि अगर हम इसको इससे मिला रहे हैं तो ये आपका ये परपेंडिकुलर होगा। अब परपेंडिकुलर यहां पर भी होगा तो ये इसको दो भागों में बांट देगा, यानी कि ये पूरी जीवा छह है तो ये तीन तीन हो जाएगा, तो ये हरा वाला हिस्सा चार हो जाएगा। ट्रिपलेट बन गया ना तीन चार पांच का। बात तो गुरुजी ठीक लग रही है मेरे को, क्या टेंशन है। अब आपसे बात करना चाहता हूं, ये पीटी निकालना है। पीटी याद करिए, ये मैंने आपको समझाया भी था और आपको आया भी था, लेकिन आपने समझा या नहीं समझा वो अलग बात है, ठीक है। चलिए, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि यहां पर आपके सामने इस तरह का कंडीशन अगर आ जाए तो पीटी निकालने का एक सबसे अच्छा तरीका मैं आपको पहले भी बता चुका हूं और आज भी बताऊंगा। पीटी निकालने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि यहां पर आप क्या करें, जो भी आपकी रेडियस है और जो भी आपकी जीवा का आधा है, जीवा का आधा जैसे कि तीन हो गया यहां पर, अपॉन क्या कर दें, जीवा का आधा कितना हो गया, तीन हो गया, अपॉन आर स्क्वायर यानी कि चार। तो यहां पर हम क्या कर देंगे कि भाई इस तरह से अगर आपको पीटी निकालना है ना, तो आप इस तरह का ये डायरेक्ट मैंने आपको तरीका बता रखा है कि कुछ ज्यादा ना करो, पांच तिया पंद्रह बटे चार, क्या करना है, पांच तिया पंद्रह बटे चार करना है। सिंपल आंसर आ गया। तो कितना आ गया डियर, तीन पॉइंट पिचहत्तर, ठीक है, थ्री पॉइंट सेवन फाइव आपका राइट आंसर आ जाएगा इसका, ठीक है। हाँ, अभी प्लीज पढ़ाई कर लीजिए, आईपीएल चालू नहीं करना है यहाँ पर, ठीक है ना। तो सिंपल क्या करना होता है, इस रेडियस को हाफ जीवा से गुणा करना होता है और जो ये लेंथ आती है इसका डिवाइड कर देना होता है। आपकी क्या निकल कर आ जाएगी, स्पर्श रेखा की लंबाई निकल कर आ जाएगी। सर ये आपने कहाँ पढ़ाया था, याद करिए सिमिलरिटी जब मैंने लगाई थी तो सिमिलरिटी में ये मैंने चीज आपको कराया था। ये सेम कॉन्सेप्ट लिया था कि जब अपन को पीटी निकालना हो, पी ओटी निकालना हो, वो वाला कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट, ये देखिए किस तरह से अलजेब्रा भी Geometry में आ सकता है। प्लीज थोड़ा सा ध्यान दीजिए, और जिनकी भी थोड़ा गले में प्रॉब्लम है, थोड़ा सा आ, तकलीफ हो रहा है, थोड़ा सा है, तो मैंने कल होम रेमेडीज पे वीडियो बनाया था, तो वो आप देख लेना, देखो तो है ना।
चलिए, तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि अगर ये आपके सामने है तो P वृत्त, वृत्त P की त्रिज्या को प्रदर्शित करता है, तो x plus one by x बराबर अगर सत्रह है तो निम्नलिखित में से P की परिधि का मान बताओ कितना होगा। तो कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है, x plus one by x बराबर अगर आपका सेवनटीन है तो यहां हम जानते हैं कि ये आपकी वृत्त की त्रिज्या है। तो क्या गजब का काम किया है भाई, x square plus one upon x square की बात की जा रही है। यहां पर आपके सामने ये अगर p है तो कितना हो जाएगा, p स्क्वायर माइनस का टू, यानी कि अगर हम बात करते हैं सत्रह का स्क्वायर दो सौ नवासी माइनस का टू यानी कि टू एट्टी सेवन, तो टू एट्टी सेवन आपका क्या हो गया, रेडियस हो गई अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. ठीक है, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन अगर मैं बात करूं तो ये रेडियस हो गई आपकी, तो ये आपके सामने रेडियस हो चुकी है भैया। अगर ये रेडियस हो चुकी है तो परिधि का मान ज्ञात कीजिए, तो आपका सरकमफेरेंस कितना हो जाएगा, टू पाई आर. तो यहां पर टू पाई और आर की वैल्यू कितना है, टू एट्टी सेवन। तो सॉल्व करेंगे तो कितना निकल कर आ रहा है आपके सामने, निकल कर आ जाएगा फाइव सेवेंटी फोर। तो प्लीज गलती ना करें और अच्छे से इसका आंसर दें, फाइव सेवेंटी फोर पाई। ठीक है, एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई कर दिया, ना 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 वो काम मत करो ना, ये तो सीधा अलजेब्रा वाला कॉन्सेप्ट है कि अगर वो ये दे रखा है तो ये जो है रेडियस है, तो ये सत्रह है तो हमने इसको सॉल्व करना जानते ही हैं, तो वो रेडियस बन गया तो बस सॉल्व कर लो। तो यहां पर अलजेब्रा भी इसमें इंक्लूड किया गया था एक बार पीवाईक्यू में, तो बस एग्जामिनर कुछ भी सोच सकता है, आपको उसकी सोच को पकड़ना है। इसका जवाब दें डियर, काफी अच्छा क्वेश्चन है ये भी, आंसर दें। देखिए ओ वृत्त का केंद्र है, ये बढ़िया प्रश्न है ये, देखो ओ वृत्त का एक केंद्र है और पीटी टी पर स्पर्श रेखा है। ओ वृत्त का केंद्र है और पीटी टी पर स्पर्श रेखा है। पीटी जो है वह टी पर स्पर्श रेखा है और बीसी आपके वृत्त का व्यास है, बीसी को आगे बढ़ाया जाता है तो पीटी से पी पर मिलती है, यानी कि ये बीसी मैंने मान लिया और ये पीटी है। किसने पीटी बताओ? चलिए, तो यहां हम कह सकते हैं ये बीसी को आगे बढ़ाते हैं, ये पी पर मिलती है और पी टी एक स्पर्श रेखा है।
ठीक है, चलिए सही लग रहा है। तो अब आपको क्या दे रखा है, ये दे रखा है चार सेंटीमीटर, पीटी बराबर आपको दे रखा है आठ सेंटीमीटर, ठीक है, और रेडियस बतानी है। तो ये हम कॉन्सेप्ट पहले भी कर चुके हैं शायद, लेकिन अच्छा है आ जाए दोबारा तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां पर वही वाली बात होती है कि पीटी स्क्वायर बराबर पीसी इंटू पीबी। पता है, मैं आपको पता है ना कि मैं इस, इतना नीट एंड क्लीन बड़ा बड़ा डायग्राम क्यों बनाता हूं। मैं इसलिए इसका चीज डायग्राम बनाता हूं क्योंकि हम लाइफ में देखा हुआ याद रखते हैं, लिखा हुआ याद नहीं रखते, ठीक है ना। तो हम इसलिए अगर ऐसे क्वेश्चन को कर रहे हैं, और ये मैं आपके सामने डायग्राम बना रहा हूं, फ्लो डायग्राम, कि पी से सी तक आना है और पी से बी तक आना है, तो ये आपको याद रहेगा कि यार यहां से यहां तक नहीं जाना होता, दोबारा से जाकर इधर आना होता है। तो इससे कि क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा। तो ये हो जाएगा चौसठ, पीसी बराबर चार, तो पीबी कितना है, तो पीबी पूरा देखोगे तो कितना आ रहा है, चार प्लस टू आर, तो यहां आ गया सोलह बराबर चार प्लस टू आर, और यहां पर आर की वैल्यू कितनी निकल कर आ गई, छह। एक्चुअल में क्या होता है कि प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन होते हैं वह रिपीट होते रहते हैं बार बार, ये आपने कई बार देखा होगा, तो ये आदत भी है। चलिए नेक्स्ट करिए, करके बताइए। तो ये भी बढ़िया है ना, ये भी अच्छा है। तो कैसे करेंगे डियर, आइए सिखाता हूं कि भाई किसी वृत्त की पी क्यू और आर एस जीवाएं जब तक बढ़ाई जाती हैं कि ओ पर आ, आ, ओ बिंदु पर मिलती हैं बाद में जाकर। वाह यार, मतलब ऐसे दो जीवाएं हैं और जीवा मतलब ऐसे बढ़ाई जा रही हैं भैया, ऐसे बढ़ाई जा रही हैं देखो, और ये कहाँ मिल रही हैं, ये ओ पर मिलती हैं। ये अगर ओ पर मिल गई ना आपको तो आप टेंशन मत लेना इनकी, क्योंकि आपसे बोला जा रहा है कि पी क्यू और आर एस आपकी दो जीवाएं हैं, एक पी क्यू है और एक आर एस है।
ओके, तो ओ पर मिलती है, मिलने दीजिए। तो PQ आपको दे रखा है 6, यहां पर भी प्रॉपर्टी काम आएगी, और O Q, O Q, O Q आपको दे रखा है 8 और OS आपको दे रखा है 7, तो RS की वैल्यू निकालनी है, मैंने इसको x मान लिया। तो प्रॉपर्टी क्या होती है, सेम वही प्रकार से O, O से आप पहले Q पर जाओगे और O से ही आप P पर आओगे, तो O Q into O P बराबर O S into O R, ठीक है, O S into O R. Solve करने पर ओ क्यू कितना है, ओ क्यू है 8, ओ पी कितना है 14, ओ एस कितना है 7 और ओ आर कितना है 7 प्लस एक्स। तो 7 से काटा हमने दो बार, आठ दूनी सोलह, तो 16 में से 7 गया तो कितना आ गया 9, तो 9 आपका आर एस की वैल्यू निकल कर आ जाएगी। तो कितने विद्यार्थियों का सही आंसर आ गया 9। भाई अच्छा लगे ना तो जो भी विद्यार्थी यहाँ देखता है क्लास में वह दिल से लाइक जरूर करता रहे, क्योंकि ये बहुत ही प्यारा कॉन्सेप्ट चल रहे हैं पेपर में यार, इन पे प्रश्न आते हैं। अगर आप देखोगे ना तो फ्री के नंबर हैं एक तरीके से, अगर आपको बस कॉन्सेप्ट दिमाग में आ गया तो, और वो आएगा कैसे, पढ़ने से। चलिए आइए करके बताइए। आइए डियर, 10 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्त परस्पर अंतः काट करते हैं, उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई आप बताइए। उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई 12 सेंटीमीटर है तो उनके केंद्रों के बीच की दूरी, तो ये भी आप कर सकते हो। सर कैसे करेंगे, एक वृत्त ये बनाया, दूजा वृत्त एक और बनाया, जो कि अंतः काट करवा रहे हैं ना, तो इसलिए तो ये आपने एक दूसरे को काट दिया, ठीक है। यहां आपने कोई भी पॉइंट मान लो, मानो तो नहीं तो कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप इसके केंद्र को देख रहे हो तो मैंने क्या किया, इससे इसके केंद्र पर जाया गया और यहां से इसके केंद्र पर आप चले गए। आपने दोनों केंद्रों के बीच की दूरी पूछी है, वो हम निकालेंगे, लेकिन उससे पहले आपके सामने डायग्राम बना देते हैं। ये मैंने C1 मान लिया, ये मैंने केंद्र C2 मान लिया, ये मैंने A मान लिया, ये मैंने B मान लिया, और इनकी जो लंबाई है वह उभयनिष्ठ जीवा है। अब आपसे क्या बोला जा रहा है देखिए, उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई 12 है तो आधा कितना हो जाएगा 6, ये आपका परपेंडिकुलर। अब आप जानते हैं कि छोटे वाले त्रिज्या 8 है और बड़े वाले की त्रिज्या 10 है, तो बन गया ना ट्रिपलेट, बन गया ना 6 8 10, तो ये वाला हिस्सा हो जाएगा 8 यहां तक का, और 6 8, ओहो ये कितना हो जाएगा फिर कोई दिक्कत तो नहीं लग रही है हमें? तो ये तो आठ हो गया और ये हो गया चौसठ में से अंडर रूट चौसठ माइनस छत्तीस, अट्ठाईस, अंडर रूट अट्ठाईस, और अंडर रूट अट्ठाईस का मतलब चार सत्ते अट्ठाईस, दो रूट सात, और रूट सात की वैल्यू अभी लिखाई थी कुछ दिन पहले, कल ही तो लिखाई थी शायद। रूट सेवन की वैल्यू क्या होती है बोलो यार, इसलिए तो रिवीजन बहुत आवश्यक है और आपको पता भी होना चाहिए डियर। रूट देखो आठ तो ये आ ही गया, हमें ये दोनों दूरी निकालनी है तो रूट वो दो रूट सात को सॉल्व करो और रूट सेवन की वैल्यू मुझे बताओ आप, किसको पता है कि रूट सेवन कितना होता है? बोलो यार, ऐसे मत करा करो, बोलो, रिवीजन होता रहेगा, अगर नहीं बोलोगे तो रिवीजन नहीं होगा। रूट टू की one point four one four, root three की one point seven three two, root four की टू, रूट फाइव की two point two, root six की टू पॉइंट फोर और रूट रूट सेवन की टू पॉइंट सिक्स फोर। ठीक है, तो यहां हम कह सकते हैं टू पॉइंट सिक्स फोर अगर हम लेते हैं तो यहां कितना आ रहा है, छः छः चार दूनी आठ, छह दूनी बारह, दो दूनी चार और एक पांच पॉइंट अट्ठाईस प्लस आठ, तो ये हो गया तेरह पॉइंट अट्ठाईस, लगभग लगभग कितना हो गया तेरह पॉइंट तीन। तो आठ कहां से आया, ये भी तो जोड़ना है, हमने तो अभी उसको ही सॉल्व किया। वेल डन, अच्छा है यार, देखो रिवीजन होना जरूरी है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करिए, चलिए इसका जवाब दीजिए आप। चलिए सत्रह सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर की त्रिज्या वाले दो सक, दो वृत्त संकेंद्रीय हैं, छोटे वृत्त को स्पर्श रेखा वाले बड़े वृत्त की जीवा कितनी होगी? तो बताइए भैया कितनी होगी? छोटे वृत्त की स्पर्श रेखा वाले बड़े वृत्त की जीवा कितनी होगी? छोटे वृत्त की स्पर्श रेखा वाले, तो यहां पर अब स्पर्श रेखा है वो, तो दो संकेंद्रीय वृत्त आप बना दो, बन गए भाई। अब हम कैसे करें बताओ? सत्रह और आठ सेंटीमीटर के दो संकेंद्रीय वृत्त हैं, छोटे वृत्त को स्पर्श करने वाले। ये लो, बिल्कुल स्पर्श कर गई, कर गई, कर गई। सत्रह सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर की त्रिज्या वाले दो संकेंद्रीय वृत्त हैं, यानी कि ये दो आपके संकेंद्रीय वृत्त हैं, ठीक है। अब आपसे क्या बोला जा रहा है, आठ सेंटीमीटर की त्रिज्या, यानी कि ये तो आठ ही हो गया और ये आपका कितना हो गया सत्रह, क्योंकि बड़ा है ना, बड़ी त्रिज्या है, सरकम रेडियस है, तो ये कितना हो जाएगा पंद्रह, तो ये हो गया आठ पंद्रह सत्रह, तो ये पंद्रह है तो ये भी आपका पंद्रह, तो जीवा की लंबाई कितनी हो जाएगी तीस। ये हुई ना बात, मजा आ रहा है, अच्छा लग रहा है। चलिए अगला प्रश्न करिए और अच्छे से लाइक करते रहिए और रात को आठ बजे कैच द मैच जरूर देखते रहिए, है ना डियर। चलिए, एक बच्चा कह रहा है डायग्राम देते क्यों नहीं पेपर में, आंसर भी लगा के दे देंगे क्यों? हाँ, कैसी बातें कर रहे हो यार। चलिए, ए बी सी केंद्र ओ वाले वृत्त पर स्थित तीन बिंदु हैं। वृत्त स्पर्श रेखा सी बी ए को टी तक बढ़ाए जाने पर मिलती है, तो ए टी सी आपका दे रखा है तीस डिग्री, ए सी टी बराबर दे रखा है अड़तालीस, तो ए ओ बी का मान ज्ञात कीजिए भैया। क्या हो गया इस बच्चे को? कहाँ बोला है टेंजेंट, कहाँ है टेंजेंट बताना मेरे को इसमें। अरे वो उभयनिष्ठ जीवा लिखा हुआ है, मैंने हिंदी में पढ़ा है भाई, उभयनिष्ठ जीवा है, कॉमन टेंजेंट नहीं है, कॉमन कॉर्ड है। हिंदी हम इंग्लिश पढ़ी नहीं मैंने, वहां उभयनिष्ठ जीवा लिखा हुआ था तो मैंने इंग्लिश पे ध्यान नहीं दिया होगा, है ना। चलो आइए, मौनी पढ़ाई कर लो भाई, कौन सी क्या कर रहे हो पता नहीं। देखो ए बी सी वृत्त ओ केंद्र वाले वृत्त पर स्थित तीन बिंदु हैं। क्या है? तीन बिंदु हैं भैया। अब होने दीजिए, अगर हम बात करना चाहते हैं क्या है ए बी सी, यानी कि अगर मैं मान लेता हूं ये ए है, ये बी है और ये सी है, मान लिया। अब ओ वाले वृत्त पर तीन बिंदु हैं और ओ केंद्र है, ओ केंद्र वाले वृत्त पर तीन बिंदु हैं। स्पर्श रेखा सी बी ए को टी तक बढ़ाया जाता है, यानी कि क्या हम ये कह सकते हैं स्पर्श रेखा सी बी ए को tangent C meet B A produce to T. अच्छा, मतलब बी ए को ए तक बढ़ाया जाता है ना, तो स्पर्श रेखा ये मिलती है, इसलिए बी ए और ए को लाइन में लेना पड़ा। यहां लेता हूं कहीं, और ये आपका मैंने मान लिया ये स्पर्श रेखा है, हालांकि लग नहीं रही है, ये लग रही है कहीं, ये एक स्पर्श रेखा मैंने मान ली और ठीक है, अब ओके है। अब मैं इस ए को भी है ना सही कर देता हूँ, थोड़ा प्लेस कर देता हूँ। ये आपका क्या हो गया, टी तक हो गया, डन है। अब चलिए, अब बोला गया है कि ए टी सी यानी कि ये वाला आपको एंगल दे रखा है कितना, थर्टी डिग्री, और ए सी टी, ए सी टी आपको दे रखा है अड़तालीस, ये आपको दे रखा है अड़तालीस। अब ए ओ बी निकालो, ए ओ बी बड़ा फ्लैट आ रहा है यार, ठीक है, जैसे तैसे निकालते हैं आप कैसे भी करके। आइए थोड़ा सा सहयोग करिए चीजों में। अगर हम बात करते हैं ओ सी टी की, तो ओ सी टी कितना हो जाएगा, ओ सी टी ये नब्बे डिग्री हो जाएगा क्या, क्योंकि ये रेडियस है ना, ये आपका केंद्र है, ये रेडियस है, तो ये नब्बे डिग्री हो जाएगा। और ये अड़तालीस है तो दो हो गया पचास और पचास और चालीस, यानी कि ये वाला एंगल हो गया बयालीस। तो ये रेडियस है तो ये भी रेडियस है, इसके सामने अगर बयालीस है तो इसके सामने भी बयालीस होगा, यानी कि ये भी बयालीस हो जाना चाहिए आपका। ठीक है, बोलो क्या हम कह सकते हैं क्या कि अगर ये बयालीस हो गया हमारे सामने, या फिर हम कह सकते हैं कि हमारे पास जो सी ए बी है ये कितना हो जाएगा, सी ए बी ये भी सेवेंटी एट हो जाएगा क्या, क्योंकि बाह्य कोण हो गया, हाँ ये सेवेंटी एट हो जाएगा, ज़्यादा अच्छा है, ज़्यादा सही लग रहा है।
ये 78 हो जाएगा। अगर 78 हो जाएगा तो क्या मैं ओ, ये तो चतुर्भुज है, ट्राइंगल नहीं था, है ना, इसी वजह से ऐसा नहीं किया। आप ये मत सोच लेना कि बराबर क्यों नहीं किया इसके, ये चतुर्भुज है, ओ सी हो गया, ये ओ ए हो गया, ये ए बी हो गया, ये चतुर्भुज है इसलिए नहीं किया। ये चतुर्भुज है, ध्यान रखना, मैं पहले सीधी लाइन समझ रहा था लेकिन ये सीधी लाइन नहीं है, ये चतुर्भुज है, इसलिए मैंने ट्राइंगल का, ये वाले ट्राइंगल का बाह्य कोण बना दिया इसको। सही है, 48 और 30 78, यहां तक कोई समस्या तो नहीं है ना? बोले सर नहीं है। अब मैं यहां से आपके सामने एक चीज और निकाल सकता हूं, O B A, O B A, O B A, ये वाला कोण कितना होगा बताओ, ये वाला कोण कितना होगा, याद करो, ये ओ बी ए कितना हो सकता है? आप में से किसी के पास दिमाग है तो लगाइए, बोलो बताओ कितना होगा, ओ बी ए कितना हो जाएगा? अरे सर ए ओ बी है वो, अच्छा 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 अच्छा, ओके, हाँ तो ए ओ बी है ना, ठीक है, अभी तो गलती तो कुछ नहीं है ना अपनी, हाँ तो ठीक है भैया, गलती तो कुछ नहीं है। खैर तो ऐसा करता हूँ, ये निकालना है अपन को, O B A, A O B ये निकालना है, ठीक है भैया, बच गए, अभी तो बच गए, ये निकालना है। अब ठीक है भाई, अब ट्राइंगल भी बन गया, मामला भी सेट हो गया कि भाई इसके सामने का जो कोण है, इसके सामने का जो, इसके सामने का जो कोण है और इसके सामने का कोण है वो बराबर होगा, होगा नहीं होगा? हाँ। और यहाँ हम ये कह सकते हैं क्या कि यार ये आपके सामने आ, ये 48 है तो ये वाला कितना बनेगा, सारा रायता फैल गया। डायरेक्ट कर सकते हैं क्या? ए ओ बी पूछा है ना, हाँ हाँ वो मैंने देख लिया, मुझे लग रहा था कि बीच में पूछा है वो, ठीक है मैं दोबारा से देखूं इसको एक बार, है ना, डायग्राम थोड़ा मिटा देता हूँ डेटा वेटा, जिससे कि मैं दोबारा समझा पाऊँ। अभी आपको क्लियर है ये डायग्राम क्लियर है? एक बार और देख लेते हैं, थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई और उस वजह से ये चीजें ऐसी हुई। तो यहाँ पर हम बात करते हैं, ये ओ है, ठीक है, ये अपना क्या है, ए है, है ना, और ये ए ही था ना पॉइंट, नहीं ये सी था शायद, ये सी है और ये ओ हो गया, ए बी सी, और बी ए को आपने बढ़ाया था ना, ये बी मान लेता हूँ, इसको ए मान लेता हूँ, और ये टी पर एक दूसरे से मिल रहे हैं, और बस टेंशन ना लो, पूरा करेंगे सॉल्व, ठीक है। तो ए सी टी कितना हो जाएगा, ए सी टी ये आपका 48 है, अगर ये आपका 48 दे रखा है तो आपको ए ओ बी निकालना है, यानी कि ये वाला एंगल आपको निकालना है, राइट। अब ठीक है क्या, अब सही है?
हाँ ठीक है। तो अब आपसे ये बोला जा रहा है कि ए टी सी भी आपको दे रखा है थर्टी एट। आओ अब आपको मैं पहले ही बता चुका हूं कि देखो यहां पर अगर ये थर्टी एट दे रखा है तो इस तरह से आप देख सकते हो कि ये नाइंटी डिग्री होता है, तो ये कितना हो जाएगा आपका बयालीस हो जाएगा। एनी प्रॉब्लम मेरे डियर स्टूडेंट्स? अगर ये एंगल आपको पता है, ये एंगल आपको पता है, तो क्या ये एंगल आपका निकल कर आ जाएगा? क्या आ जाएगा, नहीं आ जाएगा? ये ट्राइंगल थोड़ी है जो आ जाएगा फिर, हाँ ऐसे ही। लेकिन हम ये कह सकते हैं क्या कि भाई ये हो गया नब्बे, जो कि होना भी था क्योंकि त्रिज्या जो होती है वह स्पर्श रेखा से नब्बे डिग्री बनाती है। अंतःखंड कुछ लग रहा है क्या? नहीं, अभी तक तो नहीं समझ में आया इस तरह से। ठीक है, ओ ए सी, ओ ए सी, हाँ अब लग गया दिमाग कि भाई ये भी तो रेडियस ही है, तो इसके सामने, इसके सामने, इसके सामने अगर बयालीस है तो ये भी बयालीस होगा। हम्म, तो ये वाला कितना हो जाएगा, सही है ना, ये बयालीस हो गया। अब अब मैं सी ए बी निकालूं, हाँ सी ए बी पूरा अठहत्तर है, ये तीस है, सी ए बी पूरा आ, आ गया भाई, मजा आ गया। सी ए बी पूरा अठहत्तर है तो ये छत्तीस हो गया, हो गया भाई, पूरा अठहत्तर है तो ये छत्तीस हो गया। तो ये भी तो रेडियस है और ये भी रेडियस है, तो इसके सामने छत्तीस है तो इसके सामने भी छत्तीस होगा। आ गया भाई आंसर। तो ये छत्तीस दूनी बहत्तर और ये हो गया एक सौ आठ। बस थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से क्वेश्चन पटरी से उतर जाता है, लेकिन फिर आ भी तो जाता है। चीजें क्लियर हो गई क्या आप लोगों को? अरे अब समझ में आने में कोई दिक्कत नहीं है। आइए अब देखिए मेरे दोस्तों, ये अड़तालीस और तीस, ये पूरा अठहत्तर बनता, ये बयालीस है तो ये छत्तीस हो गया, ये छत्तीस हो गया तो ये भी छत्तीस होगा, क्योंकि ये दोनों रेडियस ही तो हैं, तो ये एक सौ आठ बच गया। ठीक है, चलिए तो ये क्वेश्चन था हमारा क्वेश्चन नंबर तेईस। देखिए क्या इसका आंसर आता है क्वेश्चन नंबर तेईस का। <clears throat> अच्छा प्रश्न है ना।
देखते हैं कितने विद्यार्थी सही आंसर दे पाते हैं इस क्वेश्चन का। आइए, क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि जीवा पी क्यू ओ केंद्र वाले वृत्त की त्रिज्या ओ ए की लंब द्विभाजक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, पहले एक वृत्त तो बनाना ही पड़ेगा क्योंकि वृत्त की तो आवश्यकता है ना हमें। हाँ सर, एक वृत्त मैंने बना दिया। अब आपको बनानी पड़ेगी क्या, जीवा पी क्यू। अब जो जो बोला जा रहा है वो वो आपको करना है, तभी तो आपका आंसर आएगा। देखो पी क्यू आपने जीवा बना दी, ठीक है। अब बोला जा रहा है ओ, ओ केंद्र है, तो ओ मैंने यहां पर सेंटर बना दिया। ओ ए की लंब द्विभाजक है, वृत्त की जो त्रिज्या है वह ओ ए की लंब द्विभाजक है। तो क्या हम ये कह सकते हैं क्या कि ओ ए कहाँ है, ए बिंदु वृत्त की परिधि पर स्थित है, ऐसा बोला जा रहा है। हम क्या करें, हम कुछ नहीं कर सकते। बोला जा रहा है कि भाई ओ ए बनाना है जो कि आपका क्या है, लंब द्विभाजक है, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर ये परपेंडिकुलर यहाँ भी होगा तो इसको भी दो बराबर भागों में बांट देगा। ठीक है डियर, कोई टेंशन तो नहीं है। अब बोला जा रहा है चाप पी ए क्यू आपका टू एक्स बाई थ्री है, यानी कि चाप जो पी ए क्यू है ना, ये वाला नीचे लघु चाप, वह टू एक्स बाई थ्री है। तो पी क्यू की लंबाई आपको ज्ञात करनी है। बताइए क्या होने वाला है इसके साथ। अगर मैं आपसे कह दूं डियर स्टूडेंट कि भाई साहब देखो ये आपकी क्या हो जाएगी बताओ, ये अगर मैं ओ को क्यू से मिला रहा हूं और ओ को पी से मिला रहा हूं तो क्या ये दोनों त्रिज्या नहीं हो जाएगी क्या? बोलिए हाँ या ना। सर ये भी रेडियस है और ये भी रेडियस है, बोलिए तो ओ ए भी आपका रेडियस हो जाएगा नहीं हो जाएगा? बोले यार बात तो गुरुजी आपकी उचित है, यानी कि अगर आप इसको इससे मिला रहे हो और इसको इससे मिला रहे हो तो मैं इस ट्राइंगल में कह सकता हूं क्या कि भाई देखो ये अगर ओपी आपकी रेडियस है तो ओ ए भी तो आपकी रेडियस ही होगी, ओपी अगर आपकी रेडियस है तो ओ ए भी तो आपकी रेडियस ही होगी। ये आपका 90 डिग्री है, यहां पर हम ये कह सकते हैं कि ये 90 डिग्री आपका हो गया, और यहां पर आपके बोल रखा है कि आर्क, आ, ये लेंथ है ना, लेंथ ऑफ आर्क दे रखी है पी ए क्यू, यानी कि ये पूरा हिस्सा की लेंथ है। देखते हैं कुछ ना कुछ तो करेंगे, लेकिन चीजें तो बढ़िया होने वाली हैं आप लोगों के लिए। मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन अगर हम चलते हैं तो आर्क लेंथ हमें अगर दे रखी हो, आर्क लेंथ हमें दे रखी हो डियर, ये टू एक्स नहीं है यार, है ना, ये टू एक्स नहीं है, टू पाई होगा। ये आर्क लेंथ तो फिर कटेगा कैसे पाई, ये टू पाई है, एक्स गलती से लग गया होगा टाइप इससे, ये टू पाई है। तो क्योंकि लेंथ कैसे निकालेंगे फिर अपन, लेंथ निकल ही नहीं पाएगी ना फिर तो, क्योंकि अगर मैं बात करना चाहता हूं अगर मैं बात करना चाहता हूं आर्क लेंथ की, तो आर्क लेंथ किसके बराबर होता है, two pi r theta upon तीन सौ साठ, यही सब ना होता है। और ये किसके बराबर है, टू पाई बाई थ्री। भाई लॉजिक तो हम यही से निकाल सकते हैं। और अगर हम बात करना चाहें यहाँ पर कि भाई अगर रेडियस को आप पता नहीं, रेडियस तो आपको क्या है, है ना, रेडियस तो आपको कुछ पता नहीं है, तो अगर मैं यहाँ से इसको सॉल्व करता हूँ तो टू पाई से मेरा टू पाई चला गया और तीन से मेरा चला गया एक सौ बीस बार, तो थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक सौ बीस। हाँ, तभी काम बनेगा कुछ ना कुछ, सही कह रहा हूँ ना। अगर थीटा की वैल्यू एक सौ बीस आ गई, यानी कि ये वाला कोण एक सौ बीस होगा, तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, साठ डिग्री, और ये वाला भी एंगल साठ डिग्री। अब रेडियस तो मैटर कर ही रही है, तो रेडियस से तो फर्क ना हो, इसको टू पाई आर लिख लो, क्योंकि रेडियस जो है आपकी एक यूनिट मानी गई है यहाँ पर, क्योंकि रेडियस से तो वैसे भी रेडियस कटेगा अगर थीटा आपको निकालना है तो, है ना। हाँ, है ना, तो ये थोड़ा उसी तरह से कॉम्प्लिकेशन में मत जाना। अब बस ये बोला गया है कि पाई है, वही सोच रहा था कि एक्स कहाँ से आ गया भाई, ठीक है ना, ये पाई होगा तभी ये सॉल्व होगा। आपने देख लिया आर बराबर एक ही होने वाला है, क्योंकि आर से आर कटना ही है वैसे भी, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर ये कह देता हूं कि भाई आर अगर मेरा एक यूनिट है रेशो में और ये साठ डिग्री हो गया, तो इसके सामने साठ है तो इसके सामने भी ये साठ हो जाएगा, ये भी साठ हो जाएगा। आपसे क्या बोला गया है, पी क्यू की लंबाई क्या होगी, तो अगर आपके सामने ये साठ है तो ये नब्बे है, तो ये कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, ये भी आपका तीस हो जाएगा। अगर आप इसको यूनिट में मान रहे हो तो आप इस तरह से एक ट्राइंगल बना सकते हो क्या, इस तरह से आप ट्राइंगल बना सकते हो साठ तीस वाला, जिसमें नब्बे डिग्री के सामने अगर आपने आर को एक यूनिट माना है, क्योंकि आर को अगर मैं एक यूनिट मान रहा हूं या आर को कुछ भी मत मानो चाहे, लेकिन मैंने एक यूनिट मान लिया, तो मैं ये हमेशा कहता हूं ना आपसे कि आर बराबर अगर एक यूनिट है, यानी कि 90 डिग्री के सामने अगर आर है तो टू ए रेशो बराबर आपका एक यूनिट हो गया। तो आपको क्या निकालना है, 60 डिग्री के सामने निकालना है, यानी कि एक रेशो ए बराबर कितना हो गया वन बाई टू, और 60 डिग्री के सामने कितना हो जाएगा root three times of A, यानी कि ए बराबर हो गया रूट थ्री बाई टू, यानी कि रूट थ्री टाइम्स करना है ना, रूट थ्री ए करना है, माफ कीजिए, तो रूट थ्री ए बराबर कितना हो गया रूट थ्री बाई टू, यानी कि ये वाला जो हिस्सा है वह कितना आ गया रूट थ्री बाई टू आ गया। और हमें इसका डबल करना है तो हम क्या करेंगे root three by two into two, तो आंसर कितना आ गया रूट थ्री। कैसा लगा डियर क्वेश्चन प्लीज मुझे बता दें। यहां पर बहुत ही अच्छे अच्छे लॉजिक काम कर रहे हैं और काफी इंटरेस्टिंग है।
ठीक है, प्लीज एक बार और देख लें, रिव्यू कर लें, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। हमने जब ये 120 निकाला तो ये थीटा 120 हो गया, क्योंकि ये चाप की लंबाई दे रखी थी हमें। तो यहां से मैंने, इसलिए तो मैंने आर को एक यूनिट माना है। यहां पर आर को एक यूनिट मानने से क्या हो गया, हमें तो रेशो में निकालना था वैसे भी, वरना रूट थ्री आर आ जाता। अगर आप आर को आर ही लेकर चल रहे हो तो रूट थ्री आर आ जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, <clears throat> तो यहां पर अपना हाइट एंड डिस्टेंस वाला कॉन्सेप्ट लगाए कि ये 30 हो गया, क्योंकि ये 90 है, ये 60 है, तो मैंने केवल इस ट्राइंगल को लिया, तो 90 डिग्री के सामने आपका टू ए होता है, तो आर बराबर अगर मैं एक यूनिट मान रहा हूं तो टू ए बराबर एक यूनिट, ए बराबर एक बटे दो। और हमने क्या करना है, हमने करना है रूट थ्री टाइम्स। क्यों? क्योंकि 60 डिग्री के सामने क्या होता है, रूट थ्री ए होता है, तो रूट थ्री बाई टू हो गया। तो अभी पता है ये कि ये वाला जो हिस्सा है ये जीवा का आधा है, तो अगर पूरी जीवा निकालनी है पी क्यू तो आप डबल कर दोगे। अच्छा लगा ना क्वेश्चन? यस या नो में जवाब दे दो प्लीज। ठीक है, चलिए आइए आपका समय शुरू करता हूं, ये लीजिए करके बताएं। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जब आपके एक वृत्त की दो जीवाएं एक दूसरे को काट रही हो, यानी कि वृत्त की दो जीवाएं ए बी और बी सी, ए बी और पी क्यू एक दूसरे को काटे, दो जीवाएं मैंने ले ली, ये एक ए बी ले ली और एक मैंने ले ली आपकी जीवा पी क्यू, और एक दूसरे को क्या कर रही है डियर, डी बिंदु पर काट रही हैं। ठीक है, तो ए डी बराबर आपको दे रखा है चार, डी बी बराबर आपको दे रखा है छह, डी क्यू बराबर आपको दे रखा है तीन और पी क्यू बराबर निकालना है आपको। तो आपको रिलेशन पता है ना कि अगर ये डी बिंदु पर काट रही हैं तो ए डी इंटू डी बी बराबर P D into D Q, A D into D B बराबर P D into D Q. तो यहाँ कितना आ जाएगा dear, A D into D B बराबर चार छिक्की चौबीस, पी डी आप, आपको पी क्यू निकालना है पूरा, वो टेंशन नहीं है अपनी। हम पी डी को क्या लिख सकते हैं, पी डी को अगर हम एक्स मान लें तो आप एक्स इसको लिख सकते हो एक्स और डी क्यू लिख दो तीन, तो सॉल्व करने पर कितना आ गया, आठ आ गया। Eight will be और राइट आंसर। और हमें पी डी निकल गया, हमें पी क्यू निकालना है, तो पी क्यू कितना हो जाएगा, पी क्यू बराबर हो जाएगा पी डी यानी कि एक्स प्लस तीन, आठ प्लस तीन आपका कितना हो जाएगा ग्यारह।
ध्यान रहे कि क्या निकालना क्या है। हमने तो यहाँ से पीडी को कैलकुलेट किया ना, हमें तो निकालना था पीक्यू, तो पीडी निकालने के बाद पीक्यू निकालना तो आसान है ना, इजीली हम निकाल पाए। उम्मीद करता हूं क्लियर हो गया होगा। चलिएगा अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। लाइक वाइक करते रहिए, बढ़िया तरीके से अगले क्वेश्चन के लिए तैयार हो जाइए। ये लीजिए अगला प्रश्न आपके सामने, कम ऑन करिए। ये अच्छा प्रश्न है, देखते ही बना सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। एक बाहरी बिंदु से किसी वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएं खींची जाती हैं। ये अक्सर हम किए हुए हैं कि भाई एक कोई बाहर का बिंदु है, उससे स्पर्श रेखाएं डाली गई हैं, तो यहां से मैंने एक स्पर्श रेखा ये डाल दी और एक स्पर्श रेखा मैंने ये डाल दी। बाहर के बिंदु से दो ही स्पर्श रेखाएं डल सकती हैं एक सर्किल पर। बात तो गुरुजी ठीक है। अब स्पर्श बिंदुओं से होने गुजरने वाली जीवा बहत्तर डिग्री के कोण को केंद्र पर अंतरित करती है। यानी कि यहां से अगर हम ये बात कह दें आपसे कि इनके स्पर्श बिंदु क्या है, ए और बी, और उससे जो गुजरने वाली जीवा है वह क्या कर रही है, केंद्र पर एक कोण बना रही है। क्या बना रही है, एक सेंटर पर एक कोण बना रही है, एंगल बना रही है। गुजरने वाली जीवा जीवा बहत्तर डिग्री के कोण, बहत्तर डिग्री कोण को केंद्र पर अंतरित करती है, यानी कि ये 72 डिग्री है। तो आपसे बोला गया है स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण कितना होगा। आप सब लोग जानते हो कि ये वाला 90 होता है पूरा और ये वाला भी 90 होता है, तो आपस में इनका रिलेशन 180 होना है, तो ये कितना हो जाएगा 108। तो मतलब देखते ही बना सकते थे, बस डायग्राम वायग्राम में इतना करना है और वो एक बार ही लगता है समय। जब आप ऐसे प्रश्नों को एक बार कर लोगे तो आने वाले समय में ये सब आसान होने लगेगा। इसलिए पहली बार करना जो है वो सबसे जरूरी चीज होती है कि यार अच्छे से करें पहली बार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करिए डियर स्टूडेंट, आराम से करिएगा, समय शुरू कर दिया मैंने। इजी है, आराम से 10 से 15 सेकंड में आप इसको उड़ा सकते हो, उड़ाइए। तो देखिए दोस्तों 15 सेकंड हो गए, काफी समय है 15 सेकंड, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन को ऐसे किया जा सकता है कि एक वृत्त की जीवा की जो लंबाई है वह 16 है, जीवा की जो लंबाई है वह 16 सेंटीमीटर है, ठीक है, और वृत्त के केंद्र से 15 सेंटीमीटर की दूरी पर ये 16 है तो ये आधा हो जाएगा 8, तो 8 15 17, ले 5 सेकंड का क्वेश्चन था, ट्रिपलेट बन रहा है ना। आधा करना होता है, कारण क्या है, क्योंकि आप जब केंद्र से जब जीवा पर लंब डालोगे ना तो वह लंब इसको दो भागों में डिवाइड कर देता है, 16 को 8 8 में। अगला प्रश्न आपके सामने, ये लीजिए करके बताएं, करते जाओ धीरे धीरे फटाफट फटाफट।
ये अच्छा क्वेश्चन है, ये हमने किया भी हुआ है, कल कर लिया था शायद ये, है ना, कल कर लिया था ये शायद, वही यही क्वेश्चन है ना जो कल किया था हमने, उसी तरह का है, सेम क्वेश्चन कर लिया है कल, ये कल पिछली क्लास में किया हुआ है, है ना। 108 इसका आंसर आया था। नेक्स्ट ये लीजिए, इसको करिए, अच्छा क्वेश्चन है ये। ये देखो कैसे होगा, देखो कितना अच्छा प्रश्न है, कैसे करोगे। ए बी किसी वृत्त का व्यास है और ए पर खींची गई एक स्पर्श रेखा सी एक बिंदु है, यानी कि क्या हम ये कह सकते हैं कि ए बी एक वृत्त का व्यास है। तो सबसे पहले मैंने क्या बनाया, एक ए बी बनाया जो कि एक वृत्त का व्यास कहलाया। ए बी आपके क्या है, एक वृत्त का व्यास है और ये केंद्र है, ठीक है। ए पर खींची गई स्पर्श रेखा सी, सी एक बिंदु है, यदि ए पर खींची गई स्पर्श रेखा पर सी एक बिंदु है और ए बी बराबर आठ है, समझ गया, यानी कि इस पर एक स्पर्श रेखा खींची जा रही है, ऐसे खींच दी मैंने। अब यहां पर कोई सी बिंदु है तो इधर का ही आप सी बिंदु को मान लो, तो बी सी की लंबाई पूछी गई है, यानी कि ये पूछा गया है। ए बी बराबर आपको दे रखा है आठ बोला गया है, ठीक है, और ए सी बराबर आपको दे दिया छह, तो बी सी कितना हो जाएगा दस, ट्रिपलेट जिंदाबाद, ठीक है। बस कंस्ट्रक्शन बनाइए, आंसर तो सब आ जाएंगे। सबसे जरूरी चीज होती है कंस्ट्रक्शन बनाना, तो जब आप कंस्ट्रक्शन को क्रिएट कर लेंगे तो आराम से आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न करेंगे डियर, ये लीजिए करके बताइए क्या आंसर होगा। मेरा फाउंडेशन बैच में नया टॉपिक स्टार्ट हो रहा है, जो विद्यार्थी जुड़ना चाहते हैं वह जुड़ जाए। आइए डियर, इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे देखिए। दो वृत्त बाहर से स्पर्श करते हैं, यानी कि एक दूसरे को इस तरह से स्पर्श कर रहे हैं, ठीक है। दोनों के क्षेत्रफल दे रखे हैं, मैंने इसकी रेडियस मान ली आर वन, इसकी रेडियस मान ली are to, दोनों का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, pi R one square plus pi R two square बराबर एक सौ तीस पाई।
पाई को पाई ले गया, R one square plus R two square बराबर कितना हो जाएगा 130। अब बोला जा रहा है कि उनके केंद्रों के बीच की दूरी 14 है तो बड़े वृत्त की त्रिज्या बताओ। अब केंद्रों के बीच की दूरी का मतलब R one plus R two ही तो होता है, तो R one plus R two बराबर अगर 14 है तो बड़े वृत्त की त्रिज्या बताओ। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ये आप सभी भली भांति परिचित हैं। अगर मैं R one plus R two लेकर बैठा हूं और अगर मुझे R one minus R two निकालना है तो मैं कैसे निकालूंगा? तो four sorry two into R one square plus R two square. याद आ रहा है अलजेब्रा का प्यारी सी प्रॉपर्टी, जहां पर a plus B का whole square plus a minus b का होल स्क्वायर बराबर होता है two into A square plus B square. ये हमें पता है एक सौ तीस इंटू दो दो सौ साठ, चौदह चौदह one ninety six plus R one minus R two का होल स्क्वायर। तो R one minus R two का जो होल स्क्वायर है वह कितना आ जाएगा, 260 में से अगर एक सौ छियानवे जा रहे हैं तो कितना आएगा डियर बताओ, चौसठ। तो R one minus R two कितना हो गया आठ, R one minus R two हो गया आठ और R one plus R two कितना हो गया चौदह। तो बड़ी वाली निकालनी है तो आर वन बराबर कितना हो जाएगा, इन दोनों को जोड़कर बटे दो कर दो, बाईस बटे दो ग्यारह, तो ग्यारह आपका राइट आंसर आ गया। तो बड़े वाले वृत्त की त्रिज्या निकल कर आ गई ग्यारह। ये काफी इंटरेस्टिंग प्रश्न है और पूरा सॉल्व करना है। सॉल्व एक एक करके बताया है, क्षेत्रफल वाले को क्षेत्रफल वाले की इक्वेशन के बराबर किया, वहां से एक रिलेशन निकाला, बीच की दूरी। तो अब बीच की दूरी का मतलब क्या होता है, 14 है। कैसे पता चला? क्योंकि R1 plus R two ही रेडियस का जो सम होगा वही उनके बीच की दूरी होगी। ये बस लॉजिक था यहाँ पर जो यहां से लेना था, बाकी सॉल्व कर लिया अलजेब्रा लगाकर। अगला प्रश्न करके बताएं क्या आंसर आने वाला है। मेरे प्यारे दोस्तों, कोई भी विद्यार्थी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहा हो, इस क्लास को ज्वाइन करके बहुत अच्छी तैयारी कर सकता है, चाहे वो सीडीएस का ही क्यों ना हो, है ना। जैसे एक बच्चा कह रहा था सीडीएस की तैयारी करवा दो, डियर अलग से कुछ भी नहीं होता है। आप अगर अच्छे से पढ़ रहे हो ना, कहीं पर भी पढ़ रहे हो, तो वही तैयारी ही सफिशिएंट है, लेकिन मन लगाकर करो। ये कॉन्फिडेंस मैं आपको देता हूं कि अगर आप मेरी क्लासेस से पढ़ रहे हो या मेरे फाउंडेशन कोर्स से पढ़ रहे हो, तो आप कहीं भी किसी भी एग्जाम में कोई भी टॉपिक में पीछे नहीं हट रहोगे, उसको लेवल का आपको दिया दिया जाएगा और वो सब क्वेश्चन भी करा दिए जाएंगे। बस आप कंटिन्यू बेसिस पे रात को आठ बजे वाली क्लास, फाउंडेशन बैच है तो फाउंडेशन बैच और ये वाली क्लास लेते रहो, ठीक है डियर। देखिए, एक वृत्त में तीस डिग्री का चाप है जो एक दूसरे एक दूसरे वृत्त की त्रिज्या पहले वृत्त की तुलना में तीन गुनी है, तो दूसरे वृत्त के दूसरे वृत्त के केंद्र पर चाप द्वारा अंतरित कोण। यार ये क्या चक्कर है? ये चक्कर वही है, चाप की लंबाई बराबर क्या होता है? त्रिज्या इंटू एंगल। अब यहां मेरा एक प्रश्न है, ये जो एंगल होता है ये किसमें होता है? डिग्री में होता है, रेडियन में होता है? तो हमेशा याद रखना ये जो एंगल लिया जाता है ये रेडियन में लिया जाता है जनरली, और ये आपकी रेडियस होती है और ये आपका चाप है, आर्क। अब मैं ये कह रहा हूं कि 30 डिग्री चाप की लंबाई, एक वृत्त में 30 डिग्री चाप है, 30 डिग्री का चाप है जो एक दूसरे वृत्त की त्रिज्या पहले वृत्त की तुलना में तीन गुनी है, तो दूसरे वृत्त के केंद्र से चाप द्वारा अंतरित कोण। आइए अगर मैं कह दूं चाप की लंबाई सेम है, यहां पर जो बोला जा रहा है वह चाप की लंबाई सेम बोला जा रहा है कि भाई चाप तो वही है, लेकिन रेडियस को मैंने अगर ट्रिपल कर दिया तो क्या इफेक्ट पड़ेगा एंगल पर। तो भाई साफ साफ कहने की बात यह है जो आप समझ रहे हैं, आइए थोड़ा समझ लीजिए कि अगर आपके सामने यहां पर थीटा है 30 डिग्री और तीन गुनी हो जाती है पहले की रेस्पेक्ट में, तो क्या होगा? तो थीटा वन बराबर हम क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं बताओ? एक दूसरे वृत्त की त्रिज्या पहले वृत्त की तुलना में तीन गुनी हो जा रही है, अब हो जा रही है तो चाप की लंबाई पर भी इफेक्ट पड़ना चाहिए, कुछ पड़ेगा क्या बताओ? क्या आ रहा है आंसर? इंग्लिश में गलत है, इंग्लिश में गलत है क्या? An arc of 30 degree in one circle is double an arc, okay. अब या तो हिंदी में गलत है या अंग्रेजी में गलत है भैया, कहाँ गलत करें बताओ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये फॉर्मूला समझ में आ गया, अब दिमाग लगा लेते हैं दोनों से ही। पहले मैं इंग्लिश से करूंगा सॉल्व, फिर मैं हिंदी से करूंगा। मुझे इंग्लिश वाला ज्यादा सही लग रहा है क्योंकि मुझे पता है ना कि इंग्लिश वाला सही है, ये हिंदी में रह गई एक line. An arc of 30 degree in one circle is double an arc in a second circle the radius of which is 3 times of the circle first. यानी कि पहले वाले की बात करते हैं तो उसकी रेडियस आर है, तो दूसरे वाले की रेडियस थ्री आर है। यहां आर्क की लंबाई आपकी टू एल है, यहां आर्क की लंबाई आपसे पूछी जा रही है कितनी, the arc in one circle is double an arc in a second circle.
ठीक है ना। An arc of 30 degree in one circle is double an arc in a second circle, यानी कि ये आर्क, आर्क बड़ा है, ऐसा है क्या? और यहां पर जो एंगल आपको दे रखा है थीटा, वह आपको दे रखा है 30 डिग्री, तो ये एंगल निकालना है। चलो सॉल्व करते हैं। तो मैं यहाँ कहता हूँ टू एल बराबर थर्टी डिग्री इंटू आर, तो एल बराबर कितना आ रहा है पंद्रह डिग्री इंटू आर। अब यहाँ एल बराबर रखता हूँ तो कितना आ रहा है पंद्रह डिग्री इंटू आर बराबर थ्री आर इंटू थीटा आ गया ना, सही है। तो आर से आर कट गया, थीटा टू बराबर कितना आ गया पांच डिग्री। ये सही है, इंग्लिश सही है भाई इसकी, हिंदी में गड़बड़ है, इंग्लिश सही कर लीजिए, मैंने पूरा सिस्टमेटिक तरीके से सॉल्व कर दिया है, ठीक है। चलिएगा, तो समझ में आना चाहिए। देखो मैं दोबारा से समझा देता हूं, इंग्लिश के हिसाब से पढ़ लेना। ये क्या लिखा गया है कि पहला वाला सर्किल, पहला वाला एक चाप है और दूसरा वाला एक चाप है। पहले वाले की त्रिज्या आर है तो दूसरे वाले की त्रिज्या तीन आर है, ऐसा इंग्लिश में लिखा हुआ है, ठीक है भाई साहब। अब चाप की लंबाई की बात हिंदी में नहीं की गई है, वही मैं समझा रहा हूं। चाप बोला गया है कि पहले वाले का चाप है ना, दूसरे वाले के चाप का दुगना है। तो मैंने यहां, और थीटा आपका तीस डिग्री बन रहा है, थीटा वन, तो यहां पर आपने वही लगा दिया एल बराबर रेडियस इंटू थीटा, तो एल बराबर यहां की टू एल है, रेडियस इंटू थीटा, तो यहां से आपने एल बराबर निकाल दिया पंद्रह डिग्री इंटू आर। अब आपने यहां पुट कर दिया क्योंकि यहां एल तो एल ही है और three R into theta two, solve कर लो। तो ये बढ़िया क्वेश्चन है, है ना। तो मैं यहां मुझे च-, चाप का कुछ रिलेशन दिखा नहीं, तो मुझे लगा चाप कांस्टेंट है, लेकिन ऊपर दिखा कि है, तो इसलिए इस तरह से आपको इंग्लिश के हिसाब से सॉल्व करना है, हिंदी इसमें मिस्टेक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट करिए। ए बी ओ केंद्र वाले वृत्त की जीवा है, ए बी जो है वो ओ केंद्र वाले एक वृत्त की जीवा है।
ए बी ओ केंद्र वाले एक वृत्त की क्या है, जीवा है। वृत्त पर बिंदु सी इस प्रकार है कि ओसी जो है ए बी पर लंब है, यानी कि सी बिंदु कहाँ होगा, जो यहां से गुजर रहा होगा, ओसी से गुजर रहा होगा। ओसी जो है वह लंब है, तो यानी कि हम यहां से ऐसे डाल देते हैं तो ये हो गया, लो ये सी पॉइंट है ओसी और ये आपका परपेंडिकुलर है, पी पर काटती है, ओसी ओबी को पी पर काटती है। पीसी बराबर दे रखा है आपका दो, ये आपको दो दे रखा है डियर, देख लो। ए बी बराबर आपको दे रखा है छह, तो यानी कि ये भी तीन और ये भी तीन, ये सब समझदार हो आप। तो वृत्त का व्यास ज्ञात करना है, कितना होगा बताओ, वृत्त का व्यास ज्ञात करना है कितना होगा। अब ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हो गया डियर, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थियों को इसके बारे में ज्ञान ही नहीं है कि लगेगा कैसे, और हम आपको ज्ञान की पूरी नदी में डुबो रहे हैं। आ जाओ, तो यहां हम ये कह सकते हैं क्या कि अगर मैंने इसको थोड़ा सा ऊपर बढ़ा दिया और इस पॉइंट को मैंने क्या कर दिया, इस पॉइंट को मैं डी डाल देता हूं। चलो अब आपको कुछ रिलेशन दिख रहा है क्या, यह भी तो एक जीवा है और यह भी एक जीवा है, क्या लग गया, क्या वो लग जाएगा? बिल्कुल लग जाएगा। क्या P A into P V बराबर पीसी इंटू पी डी लगाओ, तो पी ए इंटू पीवी कितना है, तीन इंटू तीन बराबर पीसी कितना है दो, और पीडी क्या लिखोगे सर, ये अगर आपने मान ली पूरी रेडियस है तो ये वाला हिस्सा हो जाएगा आर माइनस का टू प्लस का आर। बात तो सही है यार, आपको पीडी ले पीडी लेना है ना, तो यहां आप क्या लिखोगे, इनको जोड़ोगे तो टू आर माइनस का टू, तीन तिया नौ बटे दो, तो नौ बटे दो प्लस टू बराबर टू आर, तो नौ और चार तेरह बटे दो बराबर टू आर, और आर बराबर आ गया तेरह बटे चार। कुछ हो रहा है क्या, व्यास निकालना है तो आर बराबर अगर तेरह बटे चार आ गया तो टू आर बराबर कितना हो जाएगा तेरह बटे दो, यानी कि छह पॉइंट पांच। कैसा लगा क्वेश्चन कृपया करके जरूर बताएं, हाँ, क्योंकि ऐसे क्वेश्चनों से क्या होता है, एक दिमाग में स्फूर्ति आती है कि यार एक क्वालिटी चीज हम सीख रहे हैं, ऐसे डायग्राम बनाना है और बनाओगे तो पेपर में क्लिक करेगा, अगर करके ही नहीं जाओगे तो पेपर में क्लिक करने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं उठता कि आप ये आप ये सोचो कि आप थ्योरी पढ़ के ऐसे क्वेश्चनों को कर लोगे, पॉसिबल ही नहीं है। आपको ये क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और वो मैं करवा रहा हूं। क्लियर है?
नेक्स्ट आइए, अभी बहुत सारे पार्ट बाकी हैं, बहुत सारे पार्ट बाकी हैं, आराम से आप घूम फिर के एक महीने के टूर पे भी जा सकते हो, है ना, इतना पार्ट बाकी है। लेकिन तुम्हारे चक्कर में जल्दी जल्दी इसको नहीं खत्म किया जाएगा, आप चाहे कितना भी सोच लो। दो ही चीजें होती हैं, अच्छा पढ़ा दिया तो अच्छा क्यों पढ़ाया जा रहा है, बेकार पढ़ा दिया तो घास क्यों काटी जा रही है, बीच में पढ़ा दिया तो सर ये छोड़ दिया ये रह गया, तो ऐसा यहाँ चलता ही नहीं है। आपको पता है कि पूरा सिस्टमेटिक पढ़ाना ही मेरा काम है, ठीक है ना। चलिए, हाँ डायमीटर ही निकाला है। ये अच्छा क्वेश्चन है डियर। एक वृत्त का बोला जा रहा है क्या, एक वृत्त की जीवा उसकी त्रिज्या के बराबर है, और तो जीवा अगर त्रिज्या के बराबर होगी तो साठ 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 समबाहु त्रिभुज बन जाएगा ना भाई साहब। और यहाँ बोला जा रहा है क्या कि दो जीवा हैं और मैं एक जीवा बना देता हूं और उसको त्रिज्या से मिला देता हूं, और इस पॉइंट को मान लेता हूं केंद्र, ये ए है और ये बी है, बराबर है तो साठ साठ डिग्री हो गया। क्योंकि आपको पता है ना कि अगर आपकी जीवा भी त्रिज्याओं की लंबाई के बराबर हो गई तो आपका ये समबाहु त्रिभुज बन जाएगा। अब ये समबाहु त्रिभुज बन गया तो जीवा के छोर पर वृत्त में एक स्पर्श रेखा खींची जाती है, यानी कि एक स्पर्श रेखा खींची जा रही है डियर, देखो कैसे, ऐसे एक स्पर्श रेखा खींची जा रही है ऐसे। तो स्पर्श रेखा और जीवा के बीच का कोण ये भी आप जानते हो, स्पर्श रेखा और जीवा के बीच का कोण आपको निकालना है। कैसे निकालोगे बताओ? यानी कि आपको ये वाला एंगल निकालना है, ये वाला, ये वाला नहीं निकालना, ठीक है। तो कैसे निकालोगे बताओ, आप अच्छे से जानते हो ना, कैसे निकालोगे बताओ। ये एक रेडियस हो गई और रेडियस हमेशा स्पर्श रेखा पर क्या होती है, लंब होती है, तो ये एंगल कितना बनेगा, तीस डिग्री। पता है ना ये रेडियस है, रेडियस ऑलवेज परपेंडिकुलर होगी, तो ये साठ है तो ये वाला हिस्सा कितना बनेगा, तीस, तो थर्टी डिग्री आपका राइट आंसर आ गया। नेक्स्ट वन, आइए करिए इसको, आइए।
एक बच्चा कह रहा है अल्टरनेटिव सेगमेंट, अल्टरनेटिव सेगमेंट तो नहीं हो सकता ना, क्योंकि अल्टरनेटिव सेगमेंट में केंद्र से नहीं निकलता कुछ। अल्टरनेटिव सेगमेंट एक तरीके से इस तरह से बनता है, तो यहां कहीं केंद्र से, ये तो केंद्र रह गया इधर, तो ये आप कह सकते हो कि ये वाला एंगल इसको छोड़कर इस वाले एंगल के बराबर है, यानी कि ये अगर अल्फा है तो ये अल्फा, इसको अल्टरनेटिव सेगमेंट कहते हैं। ये अल्टरनेटिव सेगमेंट नहीं है क्योंकि ये केंद्र पे बना हुआ है, है ना। फर्क समझ में आ गया। चलिए, दो वृत्त एक दूसरे को अंदर की ओर स्पर्श करते हैं, यानी कि दो वृत्त, हाँ, तो दो वृत्त एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, अंदर की तरफ स्पर्श कर रहे हैं। ओके डियर, चलिए अब छोटे वृत्त की त्रिज्या छह है और दोनों वृत्तों के बीच की दूरी आपकी तीन सेंटीमीटर है, तो बड़े वृत्त की त्रिज्या आपसे पूछी गई है। इजी है, कैसे, आओ समझाता हूं पूरा बाया डायग्राम, क्योंकि बिना डायग्राम के थिंकिंग नहीं आएगी ना आपके दिमाग में। तो सर जैसे कि ये दो वृत्त हैं और एक दूसरे को अंतः स्पर्श करते हैं, करवा दिया। छोटे वृत्त की त्रिज्या छह है और दोनों वृत्तों के केंद्र के बीच की दूरी तीन है, यानी कि सिंपल सी बात है डियर, यह एक किसका केंद्र हो गया और उसकी रेडियस कितनी हो गई, छह, ठीक है, और दोनों वृत्तों के बीच की दूरी दे रखी है, केंद्र के बीच की दूरी, तो बड़े वृत्त की त्रिज्या बताओ। तो आप मुझे बताओ, अगर इनके केंद्रों के बीच की दूरी आपको पता है, तो अगर मैं यहां से ये कह दूं कि यहां अगर इसका सेंटर है तो ये भी पूरा रेडियस होगा, तो ये रेडियस कितना हो जाएगा, छह, और केंद्र उसके अंदर है या बाहर है, आ, छह है, तो केंद्रों के बीच की दूरी आपकी तीन है, ठीक है। तो हम ऐसे बना सकते हैं इसका डायग्राम। थोड़ा सा इसको मैं बड़ा करना पड़ेगा, थोड़ा सा बस इस तरह से, थोड़ा सा मैंने इसको इंक्रीज कर दिया जिससे कि आपको मैं समझा पाऊं कि भाई देखो ऐसी कहानी है इसके साथ में कि देखो ये आपका एक छोटा सर्किल है, ये आपका छोटा सर्किल है, ये इसका केंद्र हो गया यहां पर, और ये बड़ा सर्किल है, इसका केंद्र हो गया यहां पर, ठीक है। और इनके केंद्रों के बीच की दूरी कितनी दे रखी है आपको, ये आपको दे रखी है तीन, ये आपकी रेडियस है छह। आपसे पूछिए कि ये रेडियस बताइए आप, तो मैं कह सकता हूं ना कि इससे अगर ये दूरी अगर मैं जोड़ दूं तो यहां से यहां तक की दूरी भी तो रेडियस ही हो जाएगी बड़ी वाली, कितनी हो जाएगी, नौ। तो समझने समझने के ऊपर डिपेंड करता है, आगे से गलतियां नहीं करोगे आप, क्योंकि दिमाग लग जाएगा तो नहीं होगी गलतियां, कहां से होंगी गलतियां। चलिए नेक्स्ट आइए करिए, क्या आंसर आने वाला है।
बहुत अच्छा प्रश्न है डियर, बहुत अच्छा। भाई सेशन को है ना, जो भी विद्यार्थी अभी देख रहे हैं ना, जैसे कि 2000 बच्चों ने अभी तक लाइक भी नहीं किया है, वो लाइक जरूर करते रहे, जिससे कि पता लगता रहेगा कि आप इंटरेस्ट ले रहे हो पढ़ने में, वरना फिर पता ही नहीं लग पाता है। ठीक है डियर, तो बस आपको एक कैसे करना है क्वेश्चन मैं बताऊंगा। यहाँ पर आपको बोल रखा है कि तीन सर्किल हैं और एक अन्य दो को स्पर्श करते हैं, यानी कि एक सर्किल अन्य दो को स्पर्श कर रहा है, यानी कि एक सर्किल आपने ये बना दिया और एक सर्किल आपने ये बना दिया और एक सर्किल आपने ये बना दिया। चलिए अब आपसे बोल रखा है कि भाई अंदर एक त्रिभुज भी बन रहा है जो कि इसके ए बी सी केंद्र को बनाकर बनाया गया है, यानी कि इनके सेंटर्स को आपस में अगर ज्वाइन कर दिया जाए ना तो एक आपका क्या बन रहा है, एक ट्राइंगल बन रहा है। प्लीज थोड़ा सा ध्यान देना, और बहुत ही प्यारा प्रश्न है। यानी कि अगर ये आपने ये माना ए, ये माना आपने बी और ये माना आपने सी, ऐसे ही बोला जा रहा है। त्रिभुज की भुजाएं आपको दे रखी है नौ, सात और छह। अभी आपसे मैं कहता हूं कि अगर इसकी रेडियस ए है तो ये ए ए हो गया, इसकी रेडियस बी है तो ये बी बी हो गया, इसकी रेडियस सी है तो ये सी सी हो गया। तो वृत्त की त्रिज्याएं क्या होंगी? तो क्या रिलेशन बन सकता है क्या कि सर ए प्लस बी अगर आप नाइन मानते हैं और बी प्लस सी अगर आप मानते हैं सेवन और सी प्लस ए अब अगर आप मानते हैं छः, तो यहाँ से A plus B plus C कैसे निकलेगा? वही टाइम एंड वर्क के कॉन्सेप्ट से, नौ और सात सोलह और छः बाईस बटे दो ग्यारह, यानी कि यहाँ से ए कितना निकल कर आ रहा है, बी प्लस सी को घटा दो चार आ रहा है, बी कितना निकल कर आ रहा है, ए प्लस सी को घटा दो पांच आ रहा है, और ए कित, सी कितना निकल कर आ रहा है, दो आ रहा है। तो आपकी रेडियस भी यही निकल कर आ गई। तो चार पांच और दो, चार पांच और दो, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो कैसा लगा डियर? तो ये इंटरेस्टिंग है और आराम से आपने इसको सॉल्व भी कर लिया, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट।
ये भी अच्छा क्वेश्चन है डियर, आराम से इसका जवाब दें, मजा आएगा इसमें भी। आओ सिखाता हूं। एक वृत्त ए बी और सी तीन बिंदु इस प्रकार हैं कि ओ ए बी और ए सी द्वारा अंतरित कोण 90 डिग्री और 110 डिग्री के हैं और मान आगे माना है कि ओ केंद्र बी ए सी के भीतर स्थित है, तो बी ए सी कितना होगा। आइए, यह एक वृत्त है जैसा कि क्वेश्चन में विदित कहा गया है। ए बी सी आपके तीन बिंदु हैं, ओ वृत्त का केंद्र है और ए बी और ए सी आपके क्या हैं, ए बी और ए सी जीवाओं द्वारा क्रमशः। अच्छा यार, इसने एक हिंट दे दिया मेरे को, क्या ए बी आपका व्यास नहीं हो जाएगा क्या? क्या ए बी आपका व्यास नहीं हो जाएगा क्या? अब आपने कैसे सोच लिया? मैंने तो सोच लिया देखते ही, आप मुझे बताएं कि मैं सही सोच रहा हूं क्या? चलो, तो एक मैंने ए बी बना दिया है और ये मैं बोल रहा हूं कि डायमीटर है और हंड्रेड परसेंट ये मेरा डायमीटर है। और अब आप मुझे इसके आगे की बात बता दो कि भाई क्यों है। और एक ए आपके बोला गया ए सी भी एक जीवा है, ठीक है ना, तो ये ए सी भी आपके एक जीवा है और ओ केंद्र ए बी और ए सी जीवाओं द्वारा, ठीक है, ए सी भी आपकी एक जीवा है, ये सी पॉइंट मान लिया, ये भी जीवा थी और ये भी जीवा थी। अब मैं ऐसे कैसे कह सकता हूं कि भाई यहां पर आपका ये ये व्यास है, क्योंकि देखो दोस्तों कि ए बी और ए सी जीवाओं द्वारा अंतरित कोण 90 डिग्री, ठीक है, एसी ए बी और ए सी जीवाओं द्वारा अंतरित कोण 90 डिग्री और और 110 डिग्री है। आगे माना कि ओ है ना जो बी ए सी के भीतर स्थित है, हम्म यही है, तो B angle angle B A C कितना होगा, ये वाला एंगल आपको निकालना है। चलिए यहां तक देखते हैं, सॉल्व करते हैं, कुछ ना कुछ तो आएगा ही भाई, कोई गड़बड़ तो नहीं है ना यहां तक? बोलो, आपको कोई मिस्टेक तो नहीं लग रही? सही है ना डायग्राम वायग्राम तो है ना। ए बी और ए सी द्वारा अंतरित, ए बी और ए सी करते हैं भैया, कुछ ना कुछ तो होगा। चलो लगाते हैं दिमाग। ये ए बी द्वारा अंतरित है नब्बे डिग्री और ए सी द्वारा अंतरित है एक सौ दस। कैसे पॉसिबल है? गड़बड़ है ना, ये तो गड़बड़ ही हो गई भाई साहब, पूरी गड़बड़ हो रही है, क्या करें? इसका मतलब ये ज्यादा सोच लिया, ज्यादा सोच लिया है, ज्यादा सोच लिया है हमने, तो थोड़ा कम करते हैं सोच को। ये डायमीटर नहीं होगा पहली बात तो, ठीक है ना। हाँ, पूरी कहानी बना दी, लेकिन डायमीटर तो है ही नहीं है। कारण क्या है सर इसका? कारण बताता हूं, रुको, क्वेश्चन को ढंग से पढ़ो पहले। एक वृत्त पर एबीसी तीन बिंदु इस प्रकार है कि ओ पर, केंद्र ओ पर बन रहा है, केंद्र ओ पर है, एंगल परिधि पर थोड़ी है। हाँ, इसको पूरे को हटा देता हूं। चलो दोबारा से बना रहा हूं, है ना, टेंशन मत लेना, गलती का अंदाज लग जाता है, जल्दी लग जाता है। चलो यहाँ पर हमने एक सर्किल बनाया, एक सर्किल बनाया और आपसे बोला गया कि ये सर्किल आपने अंतरित कर दिया और इसका आपने एक सेंटर बना दिया ओ पहले तो, और ओ अंदर ही है तो यहाँ पर हम इसको थोड़ा सा ऊपर ले लेते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। पहले हम वो बना लेते हैं कि भाई हमारे पास ए बी और ए सी द्वारा अंतरित है, यानी कि ए बी और ए सी दो जीवाएं हैं, तो एक जीवा मैंने ए बी ऐसे बना ली और एक ए सी मैंने ऐसे बना ली। अब प्लीज़ थोड़ा सा समझना और देखना कि अब सही जा रहे हैं क्या डायग्राम में हम। मुझे पहले से डाउट तो हो गया था, बाद में अंदाज पक्का हो गया कि भाई गलत है। तो ए बी और ए सी मेरी दो जीवाएं हैं और इनके द्वारा यहाँ केंद्र मैंने मान लिया ये रहा, और इस केंद्र पर अंतरित कौन है? आई बात समझ में? अब तो आ रही होगी, अब थोड़ा फील भी आ गया होगा थोड़ा सा कि हाँ यार अब ठीक लग रहा है। ये एक एंगल ये हो गया और एक एंगल ये हो गया, ये आपका केंद्र ओ हो गया, ये आपका नब्बे डिग्री हो गया और ये आपका एक सौ दस हो गया। एनी प्रॉब्लम क्या? किसी को कोई समस्या है क्या? नहीं, अब तो कोई समस्या नहीं है। और ओ बी ए सी के अंदर है, ओ बी ए सी के अंदर है, तो बी ए सी की वैल्यू निकालनी है, यानी कि बी ए सी आपको निकालना है, यानी कि ये वाला निकालना है। अब थोड़ा ठीक लग रहा है क्या डियर स्टूडेंट्स? एक बार मुझे क्लियर कर दो, अब ठीक है ना? अब तो वैसे ही कर लेंगे। अगर भाई साहब ये एंगल आपका ये रेडियस है, ये भी तो रेडियस है, तो ये नब्बे है तो ये वाला कितना होगा, पैंतालीस पैंतालीस, क्योंकि आमने सामने के कोण बराबर होते हैं, सब भुजाएं बराबर हैं। इसी प्रकार ये भी रेडियस है और ये भी रेडियस है, बताओ ये एक सौ दस है तो बचा कितना सत्तर, तो ये पैंतीस पैंतीस। अरे लो, मतलब पांच सेकंड के क्वेश्चन में कितना टाइम लग जाता है, बशर्ते कि आप डायग्राम सही बना लो। पैंतालीस और पैंतीस अस्सी आ गया। अरे क्लियर हो गया क्या अब? इतना टफ है क्या जो ना कर पाओ तुम? तो ये बहुत अच्छी बात है, चीजें समझ में आ गई और हो भी गई क्लियर। नेक्स्ट, ये कैसे आया पैंतीस पैंतीस बताऊं? ये रेडियस हो गई, ये भी रेडियस हो गई, तो इसके सामने के कोण और इसके सामने के कोण बराबर होंगे। अब बराबर होंगे क्या कि एक सौ दस तो त्रिभुज में ये है, तो बचा हुआ सत्तर का आधा आधा कर दो पैंतीस पैंतीस। इसी प्रकार नब्बे ये है तो बचा हुआ नब्बे का आधा आधा कर दो पैंतालीस पैंतालीस। चलिए नेक्स्ट करिए, इसको कर दीजिए फटाफट से। ये बढ़िया है क्वेश्चन, सारे बढ़िया हैं। ए आठ इकाई त्रिज्या का एक केंद्र है। ए क्या है, आठ इकाई त्रिज्या वाले वृत्त का एक केंद्र है। बी आठ इकाई व्यास वाले एक वृत्त का केंद्र है। यदि ये दोनों वृत्त बाहर से एक दूसरे को स्पर्श करते हैं, यानी कि ये छोटा होगा, तो ये सेंटर है, ये भी सेंटर है, इसकी रेडियस आठ है और इसकी रेडियस कितनी है, चार है। ए बी, ए बी व्यास वाले वृत्त का क्षेत्रफल बताओ। ये ए हो गया, ये बी हो गया, तो ए बी व्यास वाले वृत्त का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, बारह अगर आपकी व्यास हो गया तो रेडियस हो गई छह और एरिया कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, छत्तीस पाई। कैसा लगा मजाक? तो ये मामूली सा क्वेश्चन था, लेकिन मामूली से क्वेश्चन को भी आप गलत करने की क्षमता रखते हैं। मैं इसे देखकर भाव विभोर हो गया हूं। एक सौ चौवालीस पाई दे रहे हैं भाई। चलिए ये भी है, करो इसको भी अपने आप में एक बेहतरीन प्रश्न। ओ केंद्र वाले एक वृत्त का व्यास ए बी है, एक वृत्त बनाया, ये डायमीटर बना दिया ए बी। सी डी एक जीवा है, सी डी एक जीवा है जो वृत्त की त्रिज्या के बराबर है, यानी कि एक सी डी जीवा है जो कि वृत्त की त्रिज्या के बराबर है। ए सी और बी डी, यानी कि सी डी एक जीवा तो बना लो, तो हमने क्या किया, एक सी डी को जीवा बना दिया। यही क्यों बनाया सर? या ए सी और बी डी का रिलेशन है ना, इसीलिए बनाया। सी डी आपकी उसके बराबर है तो दिमाग लग गया ना आपका भी, समबाहु त्रिभुज जिंदाबाद, क्योंकि ये रेडियस हो गई, ये आपको पता है यार, ये मतलब ऐसा हिंट दे देता है ना कि त्रिज्या के बराबर है, तो ये साठ डिग्री हो गया, ये भी साठ, ये भी साठ, ये भी साठ, लेकिन किसी को बताना नहीं अभी। अब बोला जा रहा है एसी और बीडी को बढ़ाया जाता है और पी पर मिलती है, यानी कि ये एसी है और ये बीडी है, इनको बढ़ा दिया गया और ये पी पर मिल गए। एसी और बीडी को बढ़ा दिया गया और ये पी पर मिल गए। ठीक है डियर, चलिए तो ए पी बी कितना होगा, ये वाला एंगल कितना होगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों? अभी जस्ट आपको समझाया कि भाई ये सारे साठ साठ हो जाएंगे, ये भी साठ, ये भी साठ, ये भी साठ, और ये भी साठ, ये भी साठ, ये भी साठ, क्योंकि ये भी तो रेडियस है, ये भी साठ, ये भी साठ, ये भी साठ, अब ये भी साठ, ये भी साठ, ये भी साठ, सब साठ साठ साठ। तो क्या करना है, ये भी साठ, ये भी साठ और ये भी साठ। सर ये साठ कैसे हो गया भाई? रैखिक कोण युग्म, ये 120 हो रहा है तो बचा हुआ साठ, ये 120 हो रहा है तो बचा हुआ साठ, तो बचा हुआ साठ, तो 60 60 60 60 60। क्या बताओ कैसी आंधी आई है साठ की? भाई ये भी साठ, ये भी साठ, तो ये वाला हिस्सा भी तो 60 होगा, लीनियर पेयर, लीनियर पेयर, तो ये दोनों साठ साठ हो गए तो ऊपर वाला भी साठ होगा। चलिए अगला करो, ये भी कलाकार क्वेश्चन है। आओ, बोला जा रहा है कि एक वृत्त में तीन बिंदु हैं ए बी सी और ए पर स्पर्श रेखा बढ़ी हुई बी सी को टी पर काटती है। बताओ, यानी कि ए पॉइंट है जो कि स्पर्श बिंदु भी है, यानी कि मैं नीचे बनाऊंगा, यहां मैंने इसकी स्पर्श रेखा बना दी ऐसे, क्योंकि वो काटेगा भी ना, तो इसका कलर भी चेंज कर देते हैं, आगे कटेगी भी इसलिए लंबी बढ़ा दी है ना। बीसी को टी पर काटती है ना, तो यहाँ पर एक बी पॉइंट कहाँ, सी पॉइंट कहाँ होंगे, कॉमन सेंस है सर, यहाँ होंगे तभी तो वो कटेगा। ये अपने आप लग जाता है दिमाग, कई बच्चों के दिमाग में ये नहीं आता कि बी और सी कहाँ माने, पता लग गया कि यार ऐसे कटवाना है तो आपको ऐसे निकालनी पड़ेगी, ये मजबूरी। यहाँ कटवा दो, सी को नीचे कर लो, सी कौन सा, ठीक है, समझ में आ रही है बात। अब क्या है, बीसी को टी पर काटती है, तो ये पॉइंट टी हो गया, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ स्पर्श रेखा and the BC tangent producing from the side BC meet at the T point. So BAT कितना है, BAT, BAT मतलब 40 डिग्री। बताओ यार, BAT 40 है और CAT कितना है, 44 है। BAT 40 क्या कर रहा है यार, ए पर स्पर्श करती है, BAT 40 है, ये 44 है, और क्या निकालना है अपन को, BC द्वारा सेंटर पर बना हुआ कोण निकालना है, यानी कि ये वाला सेंटर पर अगर बना हुआ कोण निकालना है आपको BC द्वारा, ये आपका सेंटर मैंने मान लिया। तो क्या ये सही है क्या ये? हाँ भाई, ऐसे तो चलेगा नहीं। BAT 40 कैसे हो जाएगा यार, एंगल गलत है ना। हाँ BAT गड़बड़ है यार, BAT नहीं दे रखा होगा ये। चलो कैट को तो मान ही लेते हैं, तो CAT मान लेते तो मैं इसको इससे मिला रहा हूँ एक बार को, CAT बना देता हूँ, BAT को भी देखेंगे। CAT ये मुझे पता लग गया ये कितना है, ये 44 है। पॉसिबल भी नहीं था ना, मैं इसलिए थोड़ा सा ज्यादा हूं संतुष्ट कि CAT मेरा 44 है और ये मुझे पता है कि ये एंगल 40 हो ही नहीं सकता। अच्छा आप ऐसा करो, इस BAT की जगह आप इसको कर दो BTA कर दो, शायद टाइपिस्ट जिंदाबाद था हमारा इसलिए उसने गड़बड़ कर दिया होगा, इसको BTA कर दो, ठीक है, तो बी टी ए करोगे तो ये 40 हो जाएगा। अब ठीक है क्या, एक बार ये बन सकता है 40, क्योंकि और कोई एंगल है नहीं यहाँ पर, तो हो सकता है कि इससे करके देख लेते हैं एक बार कि ये 40 मान लिया, ये आपका 44 है। हाँ, अब आप दिमाग लगा सकते हो कि ये आपका 44 है, ये आपका 40 है, तो आप इस एंगल को निकाल सकते हो। बाकी ये अगर एंगल आपको पता है तो क्या ये एंगल आपको पता लग गया क्या? ये वाला एंगल पता है तो इसको छोड़कर ये वाला एंगल, इसको छोड़कर ये वाला एंगल कितना हो जाएगा बताओ? बीसी को नीचे करो, बीसी को सीबी लिख दो, बीसी को सीबी लिख दो, क्यों लिख दो, सही है ना, क्यों लिख दो, सही तो है, मैंने सही तो कर दिया, क्या दिक्कत हुई बताओ? या फिर इसको छोड़ो यार, इसको निकालने की क्या आवश्यकता है। ये अगर आपका एट्टी फोर्टी फोर है, ये अपना ये हो गया, ये 84 हो गया, हाँ ये ठीक है, ये 84 हो गया। आपको क्या निकालना है, केंद्र पर बना हुआ कोण, ये निकालना है आपको, बीसी द्वारा केंद्र पर बना हुआ कोण। बताओ क्या करें बताओ। हाँ, यहां तक कोई समस्या? अगर ये पता लग जाए ना ये वाला, तो इसका दुगना कर दूं 2 मिनट में, पूछूं भी नहीं। अब ये पता लगने के लिए क्या किया जाए, ये पता लग जाए बस। कैसे पता लगेगा? आ तो रहा है, एक मिनट देखना, 84 44 कितना हो गया, 4 और 4 8, 8 और 4 12, आ तो गया यार, इतनी टेंशन क्यों ले रहे हो, ये 52 ही तो होगा, 2 30 हो गया भाई, ये 44 है, तो आंसर आ जाएगा 104। ये लगता है यार, कभी कभी तो लग जाता है दिमाग, कभी कभी नहीं लगता है, और इसमें कुछ करना ही नहीं था। ठीक है, मैंने जबकि एंगल लिख दिया था बताओ, और मैंने ही मिटा दिया था वो। भाई सिंपल सी बात है, angle bisector sorry angle alternative segment theorem के हिसाब से ये स्पर्श रेखा है, अभी तो बताया था थोड़ी देर पहले, ये 44 है तो ये भी 44 होगा। अब मेरे को इतना टाइम लग गया देखने में इसको कि यार यहाँ 44 होगा, अब ये 44 है, ये 84 है, तो ये 52 आ गया, और ये 52 आ गया, तो ये 104 आ गया। कुछ अलग नहीं था, बस सीखने सीखने की बात है।
ठीक है, कैसा लगा डियर, मजा आया? काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और बेहतरीन प्रश्न कहेंगे। अच्छा लगता है जब चीजें निकल निकल कर आती हैं और खुद ही करने से आती हैं, देखो है ना, तो ये सबसे बड़ी बात है। ये आपका होमवर्क है जिनको आपको करना है। मैंने एक फाइल और डाली है, है ना, आज मैंने एक फाइल और ऐड कर दी इसमें, ये तो हमारे पहले के थे ही, और आई थिंक ये फाइल यहाँ, यहाँ से मैंने ये फाइल ऐड और की है आज, है ना, ये फाइल मैंने और डाली है आज, ठीक है। तो इसके भी क्वेश्चन आप बनाइएगा, ठीक है, पूरी, मतलब ऐसा नहीं है कि आप ये सोच रहे हो कि सर जल्दी कर, करने के चक्कर में ऐसा कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। मेरे को लग रहा है कि और भी क्वेश्चंस मुझे कराने तो वो मैं करा रहा हूँ। अरे नहीं नहीं, वो टाइपिस्ट वाला गलत तो था ही ना भाई। चलिए तो।